नमस्कार बच्चों, मैं डॉक्टर अनुजा त्रिपाठी। आज हम आपको यहाँ Thakur Publication द्वारा प्रकाशित पुस्तक सा, सामाजिक अध्ययन के बारे में फुल बुक रिव्यू देंगे। जैसा कि आप सभी को पता है कि D.El.Ed के एग्जाम शुरू होने वाले हैं, UP D.El.Ed के, और सेकेंड सेम के एग्जाम फर्स्ट से लेके थर्ड तक चलेंगे। तो यहाँ पर हम आपको सामाजिक अध्ययन के विषय में पूर्ण जानकारी देने का प्रयास करेंगे। जो पहला चैप्टर है मौर्य वंश, उसके बारे में हम यहाँ बात करते हैं कि मौर्य वंश का जो उदय हुआ था उससे भारत में एक नए युग की शुरुआत हुई थी। और मौर्य वंश का संस्थापक कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य था। क्योंकि मौर्य वंश के पहले जो भी भारत की स्थिति थी, राजनीतिक स्थिति थी, वह बहुत बिखराव की स्थिति में था। इन्होंने भारत की उस स्थिति को एक करके एक बृहद साम्राज्य की स्थापना की थी। इस वंश का जो शासक है, प्रमुख शासक कौन कौन है? चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार और अशोक। ठीक है, मौर्य इतिहास के स्रोत क्या हैं? पहला, मौर्य इतिहास के संदर्भ में दो स्रोत प्रमुख रूप से उपलब्ध हैं। पहला है साहित्यिक स्रोत, इसमें कौटिल्य का अर्थशास्त्र, विशाखा दत्त और मुद्रा राक्षस एवं मेगस्थनीज की इंडिका, बौद्ध साहित्य और पुराण इत्यादि आते हैं। पुरातात्विक स्रोतों के अंतर्गत, पुरातात्विक स्रोतों में अशोक के शिलालेख, अभिलेख और अन्य वस्तुएं जैसे सोने, चांदी या तांबे के छेद किए हुए सिक्के इसमें शामिल हैं। साथ ही साथ मौर्य युग के पूरा मुख्य पुरातात्विक स्रोतों को स्रोत जो है वो निम्नलिखित है। ठीक है, पहला, अब यहाँ पे चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में हम बात करते हैं। चंद्रगुप्त मौर्य का जन्म 445 ईसा पूर्व हुआ था। इनकी माता का नाम मूरा और पिता का नाम नंद राज था। इन्होंने 322 से लेके दो सौ अंठानबे ईसा पूर्व तक शासन किया था। चंद्रगुप्त मौर्य किस वंश से बिलोंग करता है इसके बारे में बहुत ज्यादा जानकारी प्राप्त नहीं हुई है, लेकिन कुछ इतिहासकारों ने जैसा कि यहाँ पे बताया है, चंद्रगुप्त मौर्य का जन्म जो है निम्न कुल का माना गया है। ये एक यूनानी लेखक ने बताया, किंतु इससे यह बात स्पष्ट पूर्ण रूप से नहीं होती है कि वह निम्न कुल के थे, जबकि यह भी हो सकता है कि वह किसी राजवंश से संबंधित न होकर किसी साधारण परिवार से संबंधित थे। इसके अलावा इसके अलावा जैन ग्रंथ के अनुसार वह गांवों के मुखिया की पुत्री से उत्पन्न हुआ था। उसे मौर्य इसलिए कहा जाता है क्योंकि उस गांव में मोर पालने वालों की संख्या ज्यादा थी। ठीक है, यहाँ पर मौर्य जो उनका उनको बोला जाता है उसका अर्थ यह बताया गया कि जहां से वो बिलोंग करते थे या जहां से वो थे वहां पर मोर पालने वालों की संख्या अधिक पाई जाती थी, इसलिए उन्हें चंद्रगुप्त मौर्य के नाम से जाना गया। ब्राह्मण ग्रंथ के अनुसार ब्राह्मण ग्रंथों में चंद्रगुप्त को निम्न कुल का बताया गया है, क्योंकि विष्णु पुराण के एक टीकाकार ने यह बताया कि चंद्रगुप्त ने निम्न कुल में जन्म लिया था। विष्णु पुराण के अनुसार चंद्रगुप्त ने निम्न कुल में जन्म लिया था और बौद्ध धर्म के अनुसार बौद्ध धर्म में उसे क्षत्रिय कहा जाता है। महावंश के अनुसार चंद्रगुप्त को मौर्य नामक क्षत्रिय वंश से उत्पन्न बताया गया है। प्रोफेसर राय चौधरी ने बताया कि सभी मतों का अध्ययन करने के बाद चौधरी जी ने यह निष्कर्ष निकाला कि चंद्रगुप्त मौर्य क्षत्रिय था, निम्न कुल जाति का नहीं था, क्योंकि चाणक्य कट्टर ब्राह्मण थे और चंद्रगुप्त नीच जात का होता तो वह उसे अपना शिष्य नहीं बनाते। यहाँ ने यहाँ इन्होंने प्रोफेसर राय ने यह तर्क दिया है कि चंद्रगुप्त मौर्य यदि नीच कुल का होता तो चाणक्य जो कि एक ब्राह्मण थे उसे कभी भी अपना शिष्य नहीं बना सकते थे, इसलिए चंद्रगुप्त मौर्य नीच कुल का ना होकर एक क्षत्रिय कुल का था। चंद्रगुप्त मौर्य ने माधव सॉरी मगध के सम्राट घनानंद को युद्ध में हराकर मगध के राज्य में मगध के राज्य में अपना आधिपत्य स्थापित किया और मौर्य वंश की स्थापना की थी। चंद्रगुप्त मौर्य ने चाणक्य की मदद से मात्र 25 वर्ष की अवस्था में घनानंद को पराजित कर मगध की गद्दी को प्राप्त किया था। ठीक है, तो चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने जीवन के अंतिम समय में जैन भिक्षु भद्रबाहु से दीक्षा ली थी और जैन धर्म को उन्होंने अपनाया था। इसके अलावा अपने पुत्र बिंदुसार को सिंहासन सौंप कर वह बौद्ध भिक्षुओं के साथ श्रवण बेलगोला चले गए थे। वहीं पर इन्होंने जैन धर्म को प्रचलित किया और उपवास के द्वारा अपने शरीर का त्याग कर दिया। ठीक है, जैसे जैन मुनि होते हैं ना, उपवास के द्वारा अपने शरीर को त्यागते हैं, वैसे ही यहाँ पे इन्होंने भी जैन धर्म का पालन करते हुए अपने उपवास द्वारा अपने शरीर का त्याग किया था। अब हम आगे चंद्रगुप्त मौर्य की उपलब्धियों के बारे में बात करते हैं। चंद्रगुप्त मौर्य ने साम्राज्य का विस्तार संपूर्ण भारत में किया हुआ था। इन्होंने एक संपूर्ण भारत को राजनैतिक सूत्र में भी बांधा था और इनका जो राज्य था वो हिंदू कुश पर्वत से पूर्व से बंगाल की खाड़ी तक और उत्तर में हिमालय से लेके दक्षिण में मैसूर तक फैला हुआ था। चंद्रगुप्त मौर्य की प्रमुख उपलब्धियां और भी हैं, जैसे पंजाब पर विजय। सिकंदर की मृत्यु के बाद पंजाब में यूनानी राजाओं का प्रभुत्व बढ़ गया था। इस प्रभुत्व को खत्म करने के लिए चंद्रगुप्त मौर्य ने पंजाब पर आक्रमण 316 ईस्वी पूर्व किया था और इसे अपने अधीन कर लिया था और वहां से यूनानियों को बाहर कर दिया था। नेक्स्ट है इनकी मगध पर विजय। पंजाब पे अपना साम्राज्य स्थापित करने के बाद चंद्रगुप्त मौर्य ने मगध के सम्राट घनानंद को युद्ध में 321 ईसा पूर्व पराजित किया और अपना साम्राज्य वहां पर स्थापित किया। मलय केतु के विद्रोह का दमन। उत्तरापथ के राजा प्रवर्तक की मृत्यु हो गई थी और प्रवर्तक की मृत्यु के पश्चात उनका पुत्र मलय केतु गद्दी पर बैठा था। विशाखा दत्त की पुस्तक मुद्रा राक्षस के अनुसार मलय केतु ने नंदराज के मंत्री और अन्य सामंतों की मदद से चंद्रगुप्त मौर्य के खिलाफ विद्रोह कर दिया था। तो चंद्रगुप्त मौर्य के जो गुरु थे चाणक्य, उनकी कूटनीति बहुत प्रसिद्ध है। उन्होंने अपनी कूटनीति के द्वारा विपक्षियों में फूट उत्पन्न करके मलय केतु को चंद्रगुप्त की अधीनता स्वीकार करने के लिए विवश कर दिया था। नेक्स्ट आता है दक्षिण भारत पर विजय। उत्तर भारत पर अपना साम्राज्य स्थापित करने के बाद चंद्रगुप्त मौर्य ने दक्षिण भारत में भी अपना साम्राज्य विस्तार किया। महाक्षत्रप रुद्रदमन के जूनागढ़ के अभिलेख के अनुसार चंद्रगुप्त का सौराष्ट्र पर अधिकार था। सौराष्ट्र मतलब दक्षिण। सेल्यूकस के साथ संघर्ष। सेल्यूकस के साथ संघर्ष, सिकंदर के सेनापति सेल्यूकस निकेटर ईरान और बैक्ट्रिया की को जीतकर सिंधु नदी के पार भारत पर आक्रमण कर अपना आधिपत्य स्थापित करना चाहता था। तो चंद्रगुप्त मौर्य ने सेल्यूकस निकेटर को 305 ईसा पूर्व सिंधु नदी के तट पर सामना किया और उन्हें युद्ध, इस युद्ध में परास्त किया। ठीक है, तो चंद्रगुप्त मौर्य इस युद्ध में विजयी हुए और सेल्यूकस निकेटर को उनसे संधि करनी पड़ी। इस संधि से कि निम्नलिखित चार शर्तें थी। पहला, कांधार, काबुल, हेरात और जेड्रेसिया का प्रांत जो अफगानिस्तान से हिंदुकुश पर्वत तक है वह मौर्य को दे दिया गया। और सेल्यूकस निकेटर ने अपनी पुत्री हेलेना का विवाह चंद्रगुप्त मौर्य के साथ कर दिया। चंद्रगुप्त मौर्य ने 500 हाथी उपहार स्वरूप सेल्यूकस निकेटर को दिए और साथ ही साथ अपना राजदूत राजदूत सेल्यूकस निकेटर ने अपना राजदूत राजदूत जिनका नाम मेगस्थनीज था, चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में उनको भेज दिया था। तो इस विजय का क्या परिणाम हुआ कि उत्तर पश्चिम में मौर्य साम्राज्य एक वैज्ञानिक सीमा निर्धारित हो गई थी और इस साम्राज्य का विस्तार मैसूर से हिंदू कुश पर्वत तक हो गया था। आगे आते हैं कि मेगस्थनीज कौन थे। मेगस्थनीज यूनान का एक राजदूत थे जो 305 ईसा पूर्व से 290 ईसा पूर्व के मध्य भारत में थे, जो चंद्रगुप्त के दरबार में थे और कई वर्षों तक वह चंद्रगुप्त के दरबार में ही रहे। उन्होंने जो कुछ भारत में देखा उसके बारे में उन्होंने अपनी किताब इंडिका में बताया है और पाटलिपुत्र का इसमें बहुत ही सुंदर और विस्तृत वर्णन किया है। मौर्य प्रशासक कौन थे? मौर्य प्रशासन मौर्य प्रशासन किस प्रकार से संचालित होता था, इसके बारे में हम थोड़ा यहाँ समझेंगे कि मौर्य प्रशासन तीन भागों में विभक्त था। पहला है केंद्रीय केंद्रीय शासन, दूसरा प्रांतीय शासन और तीसरा स्थानीय शासन। केंद्रीय शासन के अंतर्गत केंद्रीय शासन के अंतर्गत विविध विभाग को तीर्थ कहा जाता था, ठीक है। जो शासन को चलाते थे उन विभागों को वहां पे तीर्थ कहकर संबोधित किया जाता था, जिनकी संख्या 18 होती थी। ये और एक तीर्थ का महामात्य उसके अधीन था, ठीक है। महामात्य के अधीन एक तीर्थ था। इन 18 महामात्यों और उनके अलग-अलग कार्य थे। जो महामात्य थे जिनके अंडर में तीर्थ थे, उनके काम भी अलग-अलग थे, जिनमें प्रमुख रूप से मंत्री, पुरोहित, समाहर्ता, सन्निधाता, सेनापति, युवराज, प्रदेष्ठा, व्यवहारिक नायक, कार्मांतिक, मंत्रिपरिषद अध्यक्ष आदि इसमें सम्मिलित है। सैन्य व्यवस्था, सैन्य व्यवस्था मौर्य प्रशासन में सेना का एक अलग विभाग होता था, जिस सेना का प्रबंध एक मंडल करता था। इसमें 30 सदस्य होते थे और इसकी 6 समितियां थी। सभी सभी प्रत्येक में 5-5 सदस्य होते। जो 6 समितियां थी सब में 5 सदस्य थे। सेनापति सेना का सर्वोच्च अधिकारी होता था। इसके अलावा चंद्रगुप्त के पास चतुरंगिणी सेना थी। इसमें हाथी, घोड़े, रथ, पैदल और सैनिक थे। साथ ही साथ उसके पास एक नौसेना भी थी। अब हम प्रांतीय प्रशासन की बात करेंगे। प्रांतीय प्रशासन में प्रांतीय प्रशासन क्या था? इकाइयों में डिवाइड था। सबसे बड़ी इकाई प्रांत थी। चंद्रगुप्त मौर्य के समय इन प्रांतों की संख्या क्या थी यह निश्चित रूप से मालूम नहीं है, लेकिन अशोक के समय इन प्रांतों का उल्लेख मिलता है जो इस प्रकार है। उत्तरापंथ, उत्तरापंथ जिसकी राजधानी तक्षशिला थी। अवंत अवंती इसकी राजधानी उज्जैनी थी। कलिंग इसकी राजधानी तोशाली थी। दक्षिणापथ इसकी राजधानी सुवर्णगिरी थी। और प्रासी, प्रासी मतलब पूर्व प्रदेश से तात्पर्य है इसका, जिसकी राजधानी पाटलिपुत्र थी। स्थानीय प्रशासन के बारे में, स्थानीय प्रशासन गांव का शासन तथा न्याय ग्रामिक द्वारा किया जाता, ठीक है। जो गांव का शासन था या जो न्याय व्यवस्था थी वो ग्रामिक द्वारा देखी जाती थी। ग्रामिक के ऊपर गोप होता था, ठीक है।
और जिसके नियंत्रण में पांच से दस गांव हुआ करते थे। गांव का प्रबंध बहुत ही अच्छा था और नगर का प्र, प्रधान प्रबंधक को नगर अध्यक्ष कहते थे। मेगस्थनीज ने बताया है कि नगर का शासन तीस सदस्यों के एक समूह द्वारा किया जाता था, जो छह समितियों में बटा था। इसमें सभी में पांच सदस्य होते थे, जिसमें ये समितियां हैं। कौन कौन सी समितियां? शिल्प कला समिति, विदेशी यात्री समिति, जनगणना समिति, उद्योग समिति, कर समिति और वाणिज्य समिति इसमें प्रमुख है। अब इसके बाद आता है बिंदुसार। ठीक है, तो बिंदुसार के बारे में जानकारी लेंगे हम यहाँ पर। चंद्रगुप्त के मृत्यु के बाद उनका पुत्र बिंदुसार, जो कि दो सौ अंठानबे से लेके दो सौ बहत्तर ईस्वी तक जिनका शासन था, वह सम्राट बना। यूनानी लेखों के अनुसार इनका नाम क्या था? अमित्र केटे। और विद्वानों के अनुसार इसका जो संस्कृत रूप है वो है अमित्र खाद, मतलब शत्रुओं का नाश करने वाला। संभवतः यह भी है कि बिंदुसार का विरुद्ध रहा होगा। तिब्बती लामा तारनाथ तथा जैन अनुश्रुति के अनुसार चाणक्य बिंदुसार का भी मंत्री था। ठीक है, चाणक्य जो चंद्रगुप्त मौर्य के भी थे, गुरु थे, वह बिंदुसार के मंत्री थे। चाणक्य ने सोलह राज्यों के राजाओं और सामंतों का नाश किया और बिंदुसार को पूर्वी समुद्र, पश्चिमी समुद्र पर्यंत भूभाग का आधीश बनाया। ठीक है, आधीश मतलब सम्राट। चंद्रगुप्त की मृत्यु के बाद कुछ राज्यों में मौर्य सत्ता के विरुद्ध विद्रोह होने लगे, तो चाणक्य ने उन्हें अपनी कूटनीति द्वारा समाप्त कर दिया। दिव्यवदन के उत्तरापथ की राजधानी तक्षशिला में ऐसे ही विद्रोह का एक उल्लेख मिलता है। इस विद्रोह को शांत करने के लिए बिंदुसार ने किसको भेजा? पुत्र अशोक को भेजा था। इसके पश्चात अशोक खस देश गए। खस जो नेपाल के आसपास का प्रदेश है उसको उस समय खस देश कहते थे। तारनाथ के अनुसार खस्य और नेपाल के लोगों ने विद्रोह किया और अशोक ने इन प्रदेशों को जीत लिया। पुराणों के अनुसार बिंदुसार ने लगभग 25 वर्षों तक, किंतु महावंश के अनुसार 27 वर्षों तक राज्य किया। ठीक है, तो पुराणों में बिंदुसार के जो साम्राज्य है कि कितने वर्ष उन्होंने शासन किया उसके बारे में अलग-अलग उल्लेख मिलता है। डॉक्टर राधा कुमुद मुखर्जी ने बिंदुसार की मृत्यु की जो तिथि है वो ईसा पूर्व दो सौ बहत्तर और कुछ तथ्यों ने दो सौ अड़सठ ईस्वी पूर्व की ओर इसको इंगित किया है या इसके बारे में बताया है। अशोक महान, ठीक है, हम सभी जानते हैं कि सम्राट अशोक बहुत महान सम्राट थे। तो अशोक विश्व प्रदेश प्रसिद्ध और शक्तिशाली भारतीय मौर्य राजवंश के महान सम्राटों में से एक थे। इनका पूरा नाम देवानंद देवानंद प्रिय अशोक था। राजा प्रियदर्शी देवताओं के प्रिय था। इनका जो राज्यकाल था वो 273 ईसा पूर्व से प्राचीन भारत में था। आंतरिक अशांति के कारण दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व में अशोक का विधिवत राज्याभिषेक हुआ था। तो यहाँ पर जब अशोक का विधिवत राज्याभिषेक हुआ था उसके बारे में बताया गया है। मौर्य राजवंश के चक्रवर्ती सम्राट अशोक ने अखंड भारत की स्थापना की थी। इन्हों, इनका जो साम्राज्य था वो उत्तर हिंदुकुश की श्रेणियों से लेके दक्षिण में गोदावरी के दक्षिण तथा मैसूर के पूर्व में बंगाल से पश्चिम और अफगानिस्तान ईरान तक था। सम्राट अशोक का जो साम्राज्य आज संपूर्ण भारत, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश, भूटान और म्यांमार के अधिकांश भूभागों पर भी इनका राज्य स्थापित था। तो यह क्या है? यह विशाल साम्राज्य आज तक का सबसे बड़ा भारतीय साम्राज्य रहा है। अशोक सम्राट को चक्रवर्ती अशोक सम्राट किस लिए कहा जाता है? क्यों? क्योंकि सम्राटों का सम्राट और यह स्थान भारत में केवल सम्राट अशोक को दिया गया था। सम्राट अशोक ने अपने विस्तृत साम्राज्य को कुशल प्रशासन और बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए उनके प्रशासन को जाना जाता है या उनके साम्राज्य को जाना जाता है, उनके समय को जाना जाता है। अब इसमें नेक्स्ट आता है कलिंग का युद्ध। चक्रवर्ती सम्राट अशोक ने अपने राज्याभिषेक के आठवें वर्ष में कलिंग पर आक्रमण किया था, ठीक है। और तेरहवें शिलालेख के अनुसार कलिंग युद्ध में एक लाख पचास हजार व्यक्ति बंदी बनकर निर्वासित कर दिए गए थे। एक लाख लोगों की हत्या हुई थी, जिससे अशोक सम्राट क्या थे, उनका जो हृदय था वो परिवर्तित हो गया था, क्योंकि उन्होंने इतना ज्यादा नरसंहार देखा था। तो धार्मिक नीति इन्होंने क्या अपनाई थी, विश्व को इन्होंने ये पहले शिव को अपना इष्ट मानते थे, लेकिन कलिंग युद्ध के बाद इनकी जो प्रवृत्ति थी उस नरसंहार को देख के बदल गई और अहिंसा को इन्होंने अपने जीवन का मूल मंत्र समझ लिया था। अशोक का धर्म विश्व इतिहास में महान है, क्योंकि इसमें मानव की नैतिक उन्नति का प्रयास किया गया है और साथ ही साथ सत्य, अहिंसा, मानव कल्याण और जीवन का अभिन्न अंग इसको माना गया है। इसके लिए अशोक ने बहुत सारे सिद्धांतों एवं एवं नियमों का प्रचार प्रसार किया। मौर्य साम्राज्य का पतन, ठीक है। अब हम आगे आते हैं, मौर्य साम्राज्य का पतन किस प्रकार हुआ कि अशोक की मृत्यु के बाद मौर्य वंश में का पतन शुरू हो चुका था। इसका कारण क्या था?
कमजोर राजाओं का उत्तराधिकार होना, साथ ही साथ साम्राज्य का दो भागों में विभाजित होना और यूनानी आक्रमण रोककर मौर्य साम्राज्य को पहले की तरह दोबारा शक्तिशाली बनाया जा सकता था, लेकिन अशोक की मृत्यु के बाद मौर्य साम्राज्य की शुरुआत हो चुकी थी। उसके कारण क्या थे? अयोग्य उत्तराधिकारी, ठीक है। अशोक के बाद जो उत्तराधिकारी हुए उन वो इतने योग्य नहीं थे कि उस विशाल साम्राज्य को वो एकीकृत करके रख सकें। साथ ही साथ अशोक की मृत्यु के बाद क्या था कि कोई ऐसा योग्य शासक नहीं था जो यूनानी आक्रमणकारियों को रोक सके, तो उन्होंने दोबारा आक्रमण किया मगध पर और उसे अपने अधीन कर लिया था। नेक्स्ट है साम्राज्य का विघटन। साम्राज्य जो छोटे-छोटे भागों में डिवाइड हो गया था, ठीक है। तो जब सभी राज्य अपनी मनमानी करने लगे, जिससे मगध साम्राज्य जो है उसका पतन हो गया था, क्योंकि अशोक का जो साम्राज्य था वो बहुत बड़ा था और छोटे-छोटे टुकड़ों में वो डिवाइड हो गया। उच्च पदों पर भ्रष्टाचारी लोग, ठीक है, जो उच्च पदों पे आसीन सम्राट के जो लोग थे वो क्या थे, वो भ्रष्टाचारी हो गए और उन्होंने वो शासक को अपने अंडर में रखकर काम करवाने लगे। साथ ही साथ आंतरिक प्रशासन में अव्यवस्था, जो मगध की आंतरिक प्रशासन व्यवस्था थी उसमें बहुत सारी अव्यवस्थाएं उत्पन्न हो गई, जो ये अस्त व्यस्त हो गई, जिसके कारण सम्राट, सम, साम्राज्य का पतन हो गया। नेक्स्ट है अशोक की धार्मिक नीति। अशोक की धार्मिक नीति उसके साम्राज्य के ब्राह्मणों ने विरोध किया था, ठीक है, क्योंकि अशोक ने पशुवध पर प्रतिबंध लगाया था, जिससे ब्राह्मणों की आय होनी बंद हो गई थी, जिसके कारण उन्हें उपहार के रूप में विभिन्न प्रकार के बलिदानों के लिए जो पशु प्राप्त होते थे वह बंद हो गए थे। उत्तर पश्चिमी सीमांत प्रांतों की उपेक्षा, नेक्स्ट है टॉपिक, नेक्स्ट पॉइंट, ठीक है। अशोक अपनी धार्मिक गतिविधियों को आगे ले जाने में इतना अधिक व्यस्त हो गया था कि उसने मौर्य साम्राज्य के जो उत्तर पश्चिम सीमांत जो प्रदेश थे उस पर ध्यान नहीं दिया था, जिसका फायदा यूनानियों और अफगानियों ने उठाया और इस अपने राज्य की स्थापना कर ली। सेना और नौकरशाही का भारी खर्च, ठीक है। ये मौर्य साम्राज्य में सम्राट अशोक की जो सेना थी वो बहुत बड़ी थी, तो उन पर बहुत अधिक खर्च भी होता था। और अशोक ने अपने शासनकाल के दौरान बौद्ध भिक्षुओं पर भारी खर्च किया हुआ था, जिससे उसका जो शाही खजाना था वो रिक्त हो गया था। इसके अलावा अशोक के जो उत्तराधिकारी थे उन्हें भी इस कारण वित्तीय संकट का सामना करना पड़ा था, ठीक है। तो अब ये मौर्य साम्राज्य के पतन के कारण नेक्स्ट साम्राज्य का जो उदय हुआ वो है गुप्त साम्राज्य। गुप्त वंश साम्राज्य का भारतीय इतिहास में एक महत्वपूर्ण स्थान है। इस इससे भारतीय इतिहास में नए युग का प्रारंभ होता है। राज्य मौर्य साम्राज्य के पतन के बाद भारत की राजनैतिक एकता का अंत हो गया था और इसे पुनः स्थापित करने के लिए ऐसे शासक की आवश्यकता थी जो संपूर्ण भारत को एकजुट कर सके। ठीक है, तो इसे पुनः स्थापित करने का जो श्रेय है वो गुप्त शासकों को जाता है। गुप्त साम्राज्य का प्रारंभ 275 ईस्वी से पहले 275 ईस्वी में हुआ था और इसके पहले जो शासक थे वो श्रीगुप्त थे। इनके उत्तराधिकारी सातवीं सदी तक राज करते रहे। इस वंश में चंद्रगुप्त प्रथम, समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, स्कंदगुप्त और प्रतापी अन्य सम्राट हुए। कुमारगुप्त, पुरुगुप्त, बुद्धगुप्त इस वंश के अंतिम शासक जो थे वो विष्णुगुप्त माने जाते हैं। श्रीगुप्त, तो गुप्त साम्राज्य की नींव किसने रखी थी? श्रीगुप्त ने रखी थी। 275 से 300 ईस्वी पूर्व। गुप्त वंश के संस्थापक के नाम को लेकर बहुत सारा विवाद अभी भी मिलता है कि लेखों में गुप्त वंश के प्रथम शासक का नाम गुप्त मिलता है, जबकि कुछ प्राचीन लेखों में आज भी उन्हें श्रीगुप्त कहा जाता है। परवर्ती गुप्त लेखों में भी इनका नाम श्रीगुप्त ही मिलता है। श्रीगुप्त ने महाराजा की उपाधि धारण की थी, जिससे यह पता चलता है कि वह स्वतंत्र शासक नहीं थे। नेक्स्ट आता है घटोत्कच। श्रीगुप्त की मृत्यु के बाद इनका पुत्र घटोत्कच, जिनका शासनकाल 275 से 300 ईस्वी तक था, उन्होंने शासन किया। इसमें भी महाराज की उपाधि को धारण किया था और यह भी स्वतंत्र शासक न होकर किसी के अधीन शासक थे। नेक्स्ट है हमारा चंद्रगुप्त मौर्य, सॉरी चंद्र चंद्रगुप्त प्रथम। घटोत्कच के पुत्र चंद्रगुप्त प्रथम 319 से 330 ईस्वी तक गुप्त वंश का वास्तविक संस्थापक इनको माना जाता है। इन्होंने अपने राज्याभिषेक के बाद 319 से 320 में एक संवत चलाया जो गुप्त संवत के नाम से प्रसिद्ध है। ठीक है, इन्होंने महाराजा की उपाधि धारण की थी और चंद्रगुप्त प्रथम का शासनकाल 319 से 330 ईस्वी तक चला। नेक्स्ट इनके बाद है समुद्रगुप्त। 330 ईस्वी में अपने पिता चंद्रगुप्त प्रथम के राज्य को समुद्रगुप्त ने आगे विस्तृत किया था। यह लगभग 45 वर्षों तक इन्होंने शासन किया। अनेक विद्वानों ने समुद्रगुप्त की जो तिथि बताई है वो 335 से 300 ईस्वी बताई है। इनके विषय में अनेक शिलालेखों, स्तंभों, इसके अलावा मुद्रा, साहित्य, ग्रंथ आदि से जानकारी प्राप्त होती है। रामगुप्त, रामगुप्त क्या थे? रामगुप्त समुद्रगुप्त के बड़े पुत्र थे। बड़े पुत्र होने के कारण इन्होंने जो राजा थे उनका पद ग्रहण किया था। पर रामगुप्त क्या थे? बहुत ही विलासी और कमज़ोर प्रवृत्ति के थे। विशाखा दत्त नाटक देवी चंद्रगुप्तम से इसके बारे में पता चलता है। चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य। चंद्रगुप्त द्वितीय जिनका शासनकाल 380 से 414 ईस्वी पूर्व था। ये समुद्रगुप्त के सबसे छोटे और रामगुप्त के भाई थे। गुप्त शिलालेख के अनुसार अपने पुत्र समुद्रगुप्त से राजकुमार चंद्रगुप्त द्वितीय को इन्होंने अपना उत्तराधिकारी बनाया था। चंद्रगुप्त द्वितीय इतिहास में चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के नाम से प्रसिद्ध है। इनकी माता का नाम दत्ता देवी था और विक्रमादित्य ने 380 में सत्ता ग्रहण की थी। ठीक है, अब हम आगे आते हैं गुप्त शासन की व्यवस्था। गुप्त शासन प्रणाली जो है, इसमें केंद्रीय प्रशासन केंद्रीय प्रशासन के अंतर्गत जिसमें राजा की सहायता के लिए केंद्रीय स्तर पर मंत्री और अमात्य होते थे, जो मंत्रियों का चयन उनकी योग्यता के आधार पर करते थे। तो कामंदक और कालिदास दोनों ने ही मंत्रिमंडल या मंत्री परिषद का उल्लेख किया है। इसके अलावा इनके जो विभाग थे, जिसमें सेना का सर्वोच्च अधिकारी था वो महाबलाधिकृत कहलाता था, न्याय विभाग का सर्वोच्च अधिकारी महादंड नायक कहलाता था, युद्ध और शांति का सर्वोच्च अधिकारी संधि विग्रहक कहलाता था, पुलिस विभाग का सर्वोच्च अधिकारी दंड पाशिक कहलाता था, विधि एवं व्यवस्था का सर्वोच्च अधिकारी विनय स्थिति या संस्थापक कहलाता था, राजकोष का सर्वोच्च अधिकारी भंडा भंडार ग्रह भंडार ग्रहाधिकृत कहलाता था एवं लेखा विभाग का जो सर्वोच्च अधिकारी था महाअक्ष पटलिका कहलाता था और युद्ध में विजित संपत्ति का जो लेखा जोखा करने वाला अधिकारी था युक्त पुरुष और राजप्रसाद का मुख्य सर्वोच्च अधिकारी महाप्रतिहार जिसको कहा जाता था। नेक्स्ट इनकी प्रांतीय शासन व्यवस्था में हम आते हैं। तो शासन की सुविधा के लिए गुप्त साम्राज्य के को अनेक प्रांतों में बांटा गया था, जिसे भुक्ति कहा गया। इन प्रांतीय शासन की नियुक्ति सम्राट द्वारा की जाती थी, जिन्हें उपरिक या देश, गोप्ता, भोगपति तथा स्थानीय कहा जाता था। स्थानीय प्रशासन के अंतर्गत नगर प्रशासन और ग्राम प्रशासन आते हैं। तो नगर प्रशासन का जो प्रमुख था उसको नगरपति कहते थे और ग्राम प्रशासन का जो प्रमुख था इसे पे कहा जाता था। ठीक है, न्याय व्यवस्था जो गुप्त काल की न्याय व्यवस्था थी उसका जो दंड विधान था बहुत कठोर था। दंड नायक, सर्वदंड नायक और महादंड नायक न्यायाधीश थे जो निम्न स्तर के न्यायिक मामलों पर अपने निपटारा करते थे। समिति परिषदें और संस्थाएँ भी इन विवादों को देखती थी। मंत्री और पुरोहित भी इन न्यायिक मामलों में उनकी सहायता करते थे। नेक्स्ट आता है फाह्यान।
फाह्यान जो इन्होंने अपना संपूर्ण समय पुस्तकों में ही बिताया था, बौद्ध पुस्तकों में, ठीक है। ये 399 से 414 ईस्वी पूर्व इनका समय बताया गया है, लेकिन फिर भी इन्होंने चंद्रगुप्त द्वितीय के काल में राजनैतिक, धार्मिक, सामाजिक, आर्थिक व्यवस्था पर अधिक लिखा है अपनी पुस्तक में। ये चीनी यात्री चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल के समय भारत आया था। वह जब पैंसठ वर्ष की आयु में 399 ईस्वी में अपने चार साथियों के साथ भारत यात्रा पर निकले थे, ठीक है। इस यात्रा में पंद्रह वर्ष लगे थे, जिसमें सात वर्ष 405 से 411 ईस्वी तक उन्होंने भारत में अपना समय दिया था, ठीक है। पाटलिपुत्र में ये तीन वर्ष तक रहकर संस्कृत सीखते रहे और इस नगर के बारे में उन्होंने बताया कि यह बहुत शानदार और सुंदर मठ स्थापित थे। उत्तरकालीन शासन, ठीक है। तो कुमार गुप्त प्रथम और महेंद्रादित्य के बारे में हम यहाँ बात करेंगे अब, जिनका जो शासन था वो 414 से 455 ईस्वी ईस्वी में के समय था। कुमार गुप्त प्रथम चंद्रगुप्त द्वितीय की मृत्यु के बाद 414 ईस्वी में सत्ता उन्होंने ग्रहण की थी। ये समुद्रगुप्त की तरह अश्वमेध के सिक्के इन्होंने जारी किए थे। चंद्रगुप्त द्वितीय का उत्तराधिकारी था। कुमार गुप्त का शासन शांति और समृद्धि के लिए माना जाता है। स्कंद को, स्कंद विक्रमादित्य जो है, कुमार गुप्त की मृत्यु के पश्चात उनका पुत्र स्कंदगुप्त गद्दी पर बैठा। पुरुगुप्त पुरुगुप्त कुमार गुप्त का पुत्र और स्कंदगुप्त का सौतेला भाई था, जो स्कंदगुप्त के कोई पुत्र ना होने के कारण उनकी मृत्यु के पश्चात सिंहासन पर बैठा। श्री राम गोपाल ने बताया है कि नरसिंह बलादित्य प्रथम पुरुगुप्त का उत्तराधिकारी हुआ, लेकिन कुमार द्वितीय चार सौ चौहत्तर में शासक बने, इनका भी प्रमाण प्राप्त होता है, ठीक है। बुद्धगुप्त कुमारगुप्त द्वितीय के बाद बुद्धगुप्त 477 ईस्वी में शासन सिंहासन पर विराजमान हुए थे और इन्होंने कुल 20 वर्षों तक शासन किया था। इसके बाद आते हैं नरसिंह गुप्त। नरसिंह गुप्त बुद्धगुप्त के पश्चात उनके जो बड़े भाई थे, उनका जो भाई था नरसिंह गुप्त, वो बलादित्य सिंहासन पर बैठा और इस समय पश्चिम में भानुगुप्त ने स्वयं को स्वतंत्र शासक के रूप में घोषित कर दिया था, स्वयं को शासन एक स्वतंत्र शासक के रूप में। और गुप्त काल के अंतिम शासक कुमार गुप्त तृतीय विष्णुगुप्त हुए। विष्णुगुप्त के बाद गुप्त काल के किसी शासक के बारे में जानकारी नहीं मिलती। तो गुप्त साम्राज्य के पतन के क्या क्या कारण थे? गुप्त साम्राज्य के पतन के कारण हूणों का आक्रमण, आंतरिक विद्रोह, साम्राज्य की विशालता, ठीक है, विशाल साम्राज्य का होना, उत्तराधिकार के लिए युद्ध होना और अन्य आर्थिक समस्याएं थी। इसके अलावा धर्म का भी प्रभाव था, क्योंकि गुप्त काल के ब्राह्मण धर्म के अनुयायी थे और वो सामरिक प्रवृत्ति थे, लेकिन गुप्त उत्तर गुप्तकालीन शासक क्या थे, वो बौद्ध धर्म को मानते थे। ठीक है, अब हम यहाँ पे गुप्त काल के स्वर्ण युग के बारे में बात करेंगे कि स्वर्ण युग क्या है गुप्त काल का। साम्राज्य को भारत का गुप्त साम्राज्य को भारत का स्वर्ण युग कहा जाता है। मौर्य वंश के बाद राजनैतिक एकता को पुनः स्थापित करने के लिए गुप्त वंश को जाना जाता है, जो साहित्य और संस्कृति के क्षेत्र में इस अवधि का योगदान सम्मान पूर्वक याद किया जाता है, क्योंकि इस समय जो साहित्यिक और सांस्कृतिक विकास हुआ है, ऐसा विकास किसी भी साम्राज्य में नहीं हुआ था, किसी भी राजा के समय नहीं हुआ था। गुप्त काल के विकास में निम्न शीर्षकों द्वारा हम स्पष्ट कर सकते हैं। पहला है राजनैतिक एकता का युग। राजनैतिक एकता का युग था ये। शांति और सुव्यवस्था के युग के रूप में इसे जाना जाता है। साहित्य इस समय उन्नति अवस्था में थी और विज्ञान की भी उन्नति का ये युग माना जाता है। इसके अलावा महान सम्राट भी इस युग में हुए हैं और कला की उत्पत्ति, जिसमें सारनाथ का, सारनाथ के स्तूप, नालंदा के विहार, शिव मंदिर, देवगढ़ के दशावतार मंदिर इत्यादि इस युग में देखने को मिलते हैं। अब नेक्स्ट जो वंश है वो है वर्धन वंश। वर्धन वंश हर्षवर्धन जिनके शासक थे, ठीक है। तो बाणभट्ट द्वारा रचित हर्षचरिता में पुष्यभूति ने वर्धन वंश के आदि पुरुष अर्थात वर्धन वंश का जनक माना गया है। हर्षवर्धन के पिता का क्या नाम था? प्रभाकर वर्धन, ठीक है। ये एक शक्तिशाली राजा थे और हर्षवर्धन प्रभाकर वर्धन के पुत्र थे। हर्ष का जन्म 590 ईसा पूर्व ईसा सॉरी 590 ईस्वी में हुआ था। राज्यवर्धन पिता की मृत्यु के बाद वह सिंहासन पर बैठे थे, ठीक है। थानेश्वर के सिंहासन पे वो विराजित हुए थे। इसी दौरान बंगाल का जो शासक था वो मालवा के राजा देवगुप्त के साथ मिलकर कन्नौज पर आक्रमण कर कर वहां के जो ग्रह वर्मा शासक थे उनकी हत्या कर दी और राजश्री को बंदी बना लिया। राजश्री किसकी बहन थी? हर्षवर्धन की बहन थी, ठीक है। यह सूचना मिलते ही राज्यवर्धन कन्नौज की रक्षा के लिए गया और राज्यवर्धन की हत्या कर दी गई, ठीक है। राज्यवर्धन की हत्या के बाद हर्षवर्धन इस वंश के शासक हुए। राज्यवर्धन हर्षवर्धन के बड़े भाई थे। हर्ष का विजय अभियान, हर्ष के विजय अभियान के बारे में यहाँ बात करते हैं। तो वल्लभी के शासक से युद्ध इनका हुआ था, जहां शासक ध्रुवसेन से युद्ध हुआ और इन्होंने इसे उन्हें पराजित पराजित किया। उत्तर भारत के अन्य राजाओं पर भी इन्होंने विजय प्राप्त की, जहां पे कश्मीर, सिंधु, नेपाल पर इनका आधिपत्य स्थापित हुआ। बंगाल के शासक से भी युद्ध हुआ, ठीक है।
और यहाँ भी यहाँ भी इनका शासन स्थापित हुआ। द्वितीय दक्षिण में पुलकेशिन द्वितीय से युद्ध हुआ, जो नर्मदा नदी के दक्षिण में विद्यमान था। और उत्तर भारत पर आक्रमण के बाद हर्ष ने 620 ईस्वी में दक्षिण भारत की ओर अपना रुख किया और पुलकेशिन द्वितीय वहां का शक्तिशाली राजा था, लेकिन हर्ष उसे परास्त करने में समर्थ नहीं था। अतः उनके मध्य हुए युद्ध में हर्ष पुलकेशिन को नहीं जीत पाए और हर्ष को युद्ध में, इस युद्ध में अत्यधिक क्षति उठानी पड़ी थी। एक कुशल प्रशासक और राज्यपाल राज्यपालक राजा के रूप में हर्षवर्धन को याद किया जाता है। ह्वेनसांग का जो भारत विषयक विवरण है उसके बारे में अब हम यहाँ बात करेंगे। तो ह्वेनसांग क्या थे? चीनी यात्री थे जो हर्षवर्धन के समय भारत आए थे। वह छह सौ उनतीस ईस्वी में चीन से भारत आए थे और 645 ईस्वी में वापस चीन लौट गए थे। उन्होंने लगभग 15 वर्षों का समय भारत में बिताया था। वह नालंदा विश्वविद्यालय में अध्ययन करने और भारत में बौद्ध ग्रंथों के बारे ग्रंथों को लेने आए थे। हर्ष की प्रयाग सभा में सम्मिलित होने के बाद वह वापस चीन लौट गए थे। ठीक है, बौद्ध ग्रंथ के और भगवान बुद्ध के वह कुछ अवशेषों को अपने साथ ले गए थे। उन्होंने चीन पहुंचकर अपनी यात्रा विवरण लिखा जो ऐतिहासिक दृष्टि से अत्यधिक महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट है सामंतवाद कालीन भारत। ठीक है, दसवीं शताब्दी के बाद भारतीय समाज में बहुत ज्यादा परिवर्तन हुए। इनमें से प्रमुख परिवर्तन यह था कि विशिष्ट वर्ग के लोगों की शक्ति अत्यधिक बढ़ गई थी, जिन्हें सामंत, रना, रानक अथवा रौत या राजपूत के नाम से जाना जाता था। ठीक है, तो सामंतवादी व्यवस्था क्या थी? इस काल में राज्यों में कई ऐसे क्षेत्र थे जो पराजित अथवा अधीन राजाओं का जहां प्रभुत्व था और वे अपनी स्वाधीनता की घोषणा के लिए अवसर या समय खोजते रहते थे, जिससे राज्यों के कई क्षेत्रों में ऐसे अधिकारी थे जो स्वयं को उस भूमि का शासक मानते थे और भूमि को पुश्तैनी जायदाद समझते थे। आगे चलकर इन इन जो अधिकारी थे इनके पद भी वंशानुगत हो गए और ऐसे लोगों की धीरे-धीरे संख्या बढ़ती गई जो जमीन या भूमि पर बिना कार्य किए इससे धन अर्जित करते थे। ठीक है, ऐसी व्यवस्था को ही सामंतवादी व्यवस्था कहा जाता है। इनका क्या कार्य था? ये ऐसे लोग थे जो शक्तिशाली थे और जमीन पर बिना काम किए उस पर अधिकार रखते थे। ठीक है, इनका जमीन पे अधिकार होता था और वह उससे जो उत्पादन होता था उस पर भी अधिकार होता था। अब नेक्स्ट है राजपूतों की उत्पत्ति। राजपूतों की उत्पत्ति सातवीं से बारहवीं सदी तक के काल को राजपूत काल कहा जाता है। इन राजकुल वंशों और पराक्रमी सेनानियों के सामूहिक नाम है, जो अपने अस्त्र, शस्त्र, पौरुष और पराक्रम पराक्रम के लिए इतिहास में प्रसिद्ध है। प्रमुख राजवंश हैं इसके। पाल चरित और वर्ण रत्नाकर आदि में 26 कुलों की सूची मिलती है। कल्हड़ की राजतरंगिणी में 36 राजपूत कुल के बारे में हमें उल्लेख मिलता है, ठीक है, जिसमें जो विवरण है वो निम्नलिखित है, जिसमें पहले आते हैं गुर्जर प्रतिहार। गुर्जर प्रतिहार प्रतिहार शाखा के थे और ये इतिहास में गुर्जर प्रतिहार के नाम से प्रसिद्ध है। इनका जो प्रारंभिक इतिहास में सबसे महत्वपूर्ण या आवश्यक बात है कि उन्होंने अरब जो आक्रमणकारी थे इनके प्रसार और विस्तार को रोक दिया था और सिंधु के आगे इन्हें बढ़ने नहीं दिया था। तो अरबों के प्रसार को रोककर गुर्जर प्रतिहारों ने वस्तुतः भारत के एक द्वार रक्षक के रूप में कार्य किया था। इस वंश के जो संस्थापक है वो नागभट्ट प्रथम, जिनका जो अनुमानित समय माना गया है वो 725 ईस्वी से 740 ईस्वी तक इसको निश्चित माना गया है। पाल राजवंश आता है नेक्स्ट। धर्मपाल जो 770 से 780 ईस्वी के मध्य थे, ये पाल वंश के संस्थापक और गोपाल के पुत्र थे। इन्होंने अपनी जो राज्य की सीमा थी वो सोन नदी से पश्चिम, सोन नदी के पश्चिम तक बढ़ा बढ़ा दी थी और धर्मपाल ने भागलपुर में गंगा के किनारे विक्रमा, विक्रमशिला नामक बौद्ध विहार भी बनवाया था। नेक्स्ट आता है चाहमान राजवंश। इस वंश का प्रथम और उल्लेखनीय जो नरेश था वो विग्रहराज द्वितीय था, ठीक है। इन्होंने सन 973 ईस्वी के लगभग शासन शुरू किया था। नेक्स्ट आता है चंदेल राजवंश। बुंदेलखंड के चंदेलों का राज सबसे अधिक शक्तिशाली माना जाता है, ठीक है। नौवीं शताब्दी के शुरू में छतरपुर के निकट एक राज्य को ननकू ननुक ने स्थापित किया था। ननुक के पुत्र कौन थे? जय शक्ति और विजय शक्ति। जय शक्ति के नाम के आधार पर ही चंदेलों का नाम जयजा को भुक्ति पड़ा है, ठीक है। परमार राजवंश। अब नेक्स्ट आता है परमार राजवंश। परमार राजवंश की जो उत्पत्ति हुई वो गुर्जर प्रतिहारों के बाद की तरह ही अग्निकुंड से बताई जाती है, ठीक है। इस वंश का उदय जो था प्रतिहारों से मालवा के, मालवा से प्रतिहारों का जो आधिपत्य था वो समाप्त होने के बाद हुआ था। परमारों की शक्ति के वास्तविक रूप वाक्पति मुंज ने विकास किया था। भोज जो है इसी वंश के सबसे प्रसिद्ध राजा माने गए हैं। नेक्स्ट है गहड़वाल राजवंश। गुर्जर प्रतिहारों के बाद चंद्रदेव ने कन्नौज के गहड़वाल राजवंश की स्थापना 1090 ईस्वी में की थी। कुलचरी राजवंश, कुलचुरी राजवंश बुंदेलखंड के चंदेलों के राज्य के दक्षिण में आधुनिक जबलपुर के पास कुलचुरी राजपूतों का राज्य माना गया है। ये स्वयं को हैहय वंश का क्षत्रिय बताते हैं। कुलचुरी राज्य की राजधानी क्या थी? त्रिपुरी। इसलिए इनको चेदी, दहल अथवा त्रिपुरी भी कहा जाता है। नेक्स्ट है चालुक्य अथवा सोलंकी वंश। चालुक्य अथवा सोलंकी वंश की भी उत्पत्ति अग्निकुंड से बताई जाती है। ये भी राजपूतों में थे, आते हैं। वालनगर के लेख में इनकी वंश की उत्पत्ति जो है वो ब्रह्मा के चुलुक अथवा कमंडल से बताई गई है। ठीक है, इनकी उत्पत्ति ब्रह्मा जी के कमंडल से मानी गई है और ये 10वीं शताब्दी के उत्तरार्ध से 13वीं शताब्दी के प्रारंभ तक इनका शासन माना गया है। नेक्स्ट आता है दक्षिण भारत के प्रमुख राजवंश। अब हम यहाँ पे दक्षिण भारत के प्रमुख राजवंशों की बात करते हैं। दक्षिण भारत के प्रमुख राजवंश, इसमें चालुक्य वंश, पल्लव वंश। दक्षिण भारत के जो प्रमुख राजवंश है उनमें पल्लव वंश, ठीक है, जिसकी स्थापना 350 ईस्वी पूर्व पल्लव कृष्ण नदी के तट पर हुई थी। महेंद्र वर्मन या नरसिंह वर्मन प्रथम, द्वितीय परमेश्वर वर्मन प्रथम, नरसिंह वर्मन द्वितीय इसके प्रसिद्ध शासक रहे हैं। चोल वंश, चोल वंश की स्थापना तमिल प्रदेश में स्थित है। <coughs> राष्ट्रकूट वंश, इसकी जो स्थापना थी 8वीं शताब्दी के अंत तक चालुक्य वंश के पतन होने के बाद राष्ट्रकूट वंश राष्ट्रकूट के नरेश दंत दुर्ग ने इस वंश की स्थापना 675 ईस्वी में की थी। अब नेक्स्ट आता है इस्लाम एवं सल्तनत कालीन भारत। यहाँ पे इस्लाम के उदय के बारे में हम बात करेंगे कि इस्लाम धर्म का जो उदय था वो 7वीं शताब्दी में अरब प्रायद्वीप में माना जाता है। इसके जो अंतिम पैगंबर नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जन्म 570 ईस्वी हिजरी संवत से 53 वर्ष पूर्व मक्का में हुआ था। ठीक है, लगभग 613 ईस्वी के आसपास मोहम्मद साहब ने लोगों को अपने ज्ञान का उपदेश देना शुरू किया था। इसी घटना को इस्लाम का उदय या इस्लाम का आरंभ माना जाता है। हजरत मोहम्मद, इस्लाम धर्म के प्रवर्तक हजरत मोहम्मद साहब थे, जिनका जन्म 570 ईस्वी के सऊदी अरब के मक्का में माना जाता है। ठीक है, खलीफा, पैगंबर मोहम्मद का अपना कोई उत्तराधिकारी न होने के कारण इनको नियुक्त किया गया था। इस कारण मदीना में हुई जनसाधारण सभा में अबू बक्र को उनका उत्तराधिकारी चुना गया और पैगंबर के उत्तराधिकारी खलीफा कहलाते थे। अरबों का भारत पे आक्रमण। अरब पहले मुस्लिम आक्रमणकारी थे जिन्होंने भारत पर आक्रमण किया। अरबों अरब अरबों ने थल, जल, वायु मार्ग, थल जल दोनों मार्गों से आकर आक्रमण किया था और इनका मुख्य उद्देश्य था सिंधु को जीतना। सिंधु के जो समीपवर्ती क्षेत्र थे मकरान, जो आधुनिक बलूचिस्तान है, इसमें अरबों ने कई प्रयत्न जो थे वो विफल हो चुके थे और आठवीं शताब्दी के प्रारंभ में अरबों ने मकराना पर विजय प्राप्त कर ली, जिसके कारण उनका सिंधु आगमन का जो रास्ता था वो प्रशस्त हो चुका था। मोहम्मद बिन कासिम मोहम्मद बिन कासिम सात सौ बहत्तर ईस्वी में मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में अरब मुसलमानों ने सिंधु पर हमला किया था और वहां के ब्राह्मण राजा दाहिर को हरा दिया था। इस तरह भारत की जो वे पहली बार इस्लाम धर्म ने पैर जमाए वो ग्यारह सौ छिहत्तर ईस्वी में शहाबुद्दीन मोहम्मद गौरी ने उसे युद्ध में आसानी से भगा दिया था, ठीक है, अरबों को। नेक्स्ट आता है मोहम्मद गजनबी। मोहम्मद गजनबी क्या था? यमीनी वंश का तुर्क सरदार था। सत्ताईस वर्ष की आयु में एक हजार पचपन ईस्वी में गजनी का शासक बना था। मोहम्मद महमूद भारत की दौलत को लूटकर हमेशा मालामाल होने के स्वप्न देखता था, इसलिए इसलिए उसने सत्रह बार भारत पर आक्रमण किया था और हर बार वह यहाँ की संपत्ति को लूटकर ले जाता था। महमूद गजनबी के एक सौ अड़तालीस वर्ष बाद मोहम्मद गोरी ने भारत पर आक्रमण किया था, ठीक है, और इसका पूरा जो नाम था शिहाबुद्दीन उर्फ मोइनुद्दीन मोहम्मद गोरी था। भारत में तुर्क साम्राज्य की स्थापना करने का श्रेय मोहम्मद गौरी को ही दिया जाता है। पृथ्वीराज चौहान पृथ्वीराज चौहान दक्षिण पूर्व के जयचंद्र जैसे महान शक्तिशाली राज, राजा थे उस समय, उत्तर पूर्व में, उत्तर पश्चिम में। तो ग्यारह सौ इक्यावन ईस्वी में उसका युद्ध पृथ्वीराज चौहान के साथ हुआ। इसमें मोहम्मद गोरी बुरी तरह परास्त हुआ था। लेकिन जब इसे इस प्रथम युद्ध को तराइन के युद्ध के नाम से भी जाना जाता है, तराइन का प्रथम युद्ध और तराइन का द्वितीय युद्ध जो ग्यारह सौ बानबे ईस्वी में हुआ था, इसमें पृथ्वीराज चौहान को मोहम्मद गोरी ने हरा दिया था और उन्हें वह अपने साथ गजनी ले जाकर उनको मार दिया था। इसके क्या प्रभाव पड़े? इस्लाम का प्रसार, इस्लाम का प्रसार हुआ भारत में, जनधन की हानि हुई, भारतीय समाज की दुर्बलता का प्रदर्शन हुआ, क्योंकि भारतीय समाज क्या था, कई टुकड़ों में विभक्त था, जिसके कारण इस्लाम का आगमन हुआ या अरबों का आक्रमण हुआ। भारतीयों की राजनैतिक दुर्बलता थी, कमजोर युद्ध की नीति थी उनकी, और साथ ही साथ कला साहित्य को बहुत बड़ा इससे हानि हुई थी। सल्तनत कालीन भारत, भारत में अपने धर्म और वैभव के कारण इसे सोने की चिड़िया के नाम से जाना जाता था। ठीक है, बारहवीं शताब्दी में जिस वंश का उदय हुआ उसे सल्तनत काल के बारे में का प्रारंभिक युग कहा जाता है। 1206 से 1526 तक भारत पर शासन करने वाले पांच प्रमुख वंश के सुल्तानों को शासन काल में दिल्ली सल्तनत या सल्तनत ए हिंद कहा जाता है। ठीक है, ये कौन कौन से राजवंश थे? गुलाम वंश, जिसका शासक कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक था। नेक्स्ट है खिलजी वंश, इनका शासक जलालुद्दीन खिलजी था। और तुगलक वंश, जिसका जो शासक था वो गयासुद्दीन तुगलक था। नेक्स्ट आता है सैयद वंश। ठीक है, सैयद वंश में की स्थापना किसने थी? खिज्र खान ने की थी। और लोधी वंश, बहलोल लोधी ने लोधी वंश की स्थापना की थी। और दिल्ली पे कब्जा करने के बाद 19 अप्रैल चौदह सौ इक्यावन में वो स्वयं सुल्तान के रूप में अपने आप को उसने स्वयं के सुल्तान के रूप में घोषित किया था। ठीक है, सल्तनत कालीन उपलब्धियां जो है सल्तनत कालीन प्रशासन की, जो चार भागों में विभक्त था, केंद्रीय प्रशासन, प्रांतीय प्रशासन, स्थानीय प्रशासन और न्याय प्रशासन। सल्तनत काल में मंगोल आक्रमणकारी चंगेज खां और तैमूर का प्रभाव। ठीक है, तेरहवीं और चौदहवीं शताब्दी में चंगेज खां के नेतृत्व में मंगोल साम्राज्य की स्थापना हुई थी। ठीक है, इस साम्राज्य को दिल्ली के सुल्तान के लिए अत्यधिक विनाशकारी रूप लेकर यह आए थे। तेरहवीं शताब्दी के अंत होते होते मंगोल साम्राज्य जो है दुनिया के बड़े भाग तक फैल चुका था। चंगेज खान द्वारा किए गए आक्रमण का प्रभाव दिल्ली सल्तनत पर भी पड़ा। ठीक है, तैमूर क्या था? एक तुर्क सरदार था, जिसे हम तैमूर लंग के रूप में भी जानते हैं। तैमूर लंग ने तेरह सौ अंठानबे ईस्वी में भारत पर आक्रमण किया और तैमूर का जो उद्देश्य था यहाँ की केवल मात्र धन संपदा को या संपत्ति को लूटना था, जिसमें वह सफल भी हुआ। और इसके बाद वह तेरह सौ निन्यानवे ईस्वी में समरकंद वापस लौट गया। दिल्ली सल्तनत के जो पतन के कारण थे उसमें साम्राज्य की विशालता, बहुत बड़ा साम्राज्य था जो कि एकजुट करना संभव नहीं हो पाया। निरंकुश शासन व्यवस्था थी, गुलाम प्रिय शासक थे, ठीक है। जजिया व अन्य कर लगाना जो हिंदुओं पे लगाया गया, अमीरों का षड्यंत्र, जो अमीर वहां पे मंत्रिमंडल के सदस्य थे उनके षड्यंत्र, और अधिकारी के उत्तराधिकारी के नियमों का अभाव, उत्तराधिकारी बनाने के लिए कोई भी ऐसे नियम नहीं थे, केंद्रीय दुर्बलता और मुगल आक्रमणकारियों का आना। भारत में सूफीवाद, ऐसा माना जाता है कि भारत में सूफीवाद का जो उदय था वो ग्यारहवीं शताब्दी, ग्यारहवीं से बारहवीं शताब्दी के मध्य हुआ था। इसको भारत में लाने वाले अल हुजवारी थे, जिनकी जो मृत्यु थी वो एक हजार नवासी में हुई। तेरहवीं और चौदहवीं शताब्दी में कश्मीर, बिहार, बंगाल में फैल फैल चुका था और सूफी अफगानी जो है वो भारत के रास्ते से ही, अफगानिस्तान के रास्ते से भारत आए। अब हम आगे बढ़ते हैं भक्ति आंदोलन की तरफ। भक्ति आंदोलन की जो शुरुआत थी वो दक्षिण के अलवर संतों द्वारा की गई थी। ये दक्षिण भारत से उत्तर भारत बारहवीं शताब्दी के प्रारंभ में रामानंद द्वारा यह आंदोलन शुरू किया गया था। इसके महत्वपूर्ण उद्देश्य थे समाज में सुधार एवं इस्लाम और हिंदू धर्म में समन्वय स्थापित करना। चार संतों द्वारा मठों की स्थापना की गई थी, जिसमें विशिष्ट द्वैतवास की स्थापना बारहवीं शताब्दी में रामानुजाचार्य जी के माध्यम से हुई थी। द्वैतवास की स्थापना तेरहवीं शताब्दी के मध्य माधवाचार्य जी ने की थी। शुद्ध द्वैतवास द्वैतवास की स्थापना तेरहवीं शताब्दी में विष्णु स्वामी द्वारा की गई थी। इसके अलावा द्वैता द्वैतवास की स्थापना तेरहवीं शताब्दी में निम्बार्काचार्य जी द्वारा की गई थी। मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल के अंतिम समय में दक्खन के में अमीरान असादा के विद्रोह के परिणाम स्वरूप बहमनी राज्य की स्थापना तेरह सौ सैतालीस ईस्वी में हुई थी। तीन अगस्त सैतालीस में अलाउद्दीन बहमन शाह के नाम से सुल्तान उसने स्वयं को घोषित किया। ठीक है, बहमनी राज्य के प्रमुख सुल्तान कौन कौन से थे? पहले मोहम्मद शाह प्रथम, मुजाहिब शाह, मोहम्मद शाह द्वितीय, अहमद शाह, अलाउद्दीन द्वितीय, हुमायूं, निजाम शाह और मोहम्मद शाह तृतीय। बहमनी राज्य का पतन सुल्तान अलाउद्दीन द्वितीय के शासनकाल में विदेशी एवं दक्षिण मुसलमानों के संघर्ष से बहुत ज्यादा जो संघर्ष था उसने उग्र रूप धारण किया था। और तेरहवीं तेरहवें सुल्तान मोहम्मद तृतीय के राज्यकाल में महमूद गवा को फांसी दे दी गई थी और ग्यारहवें सुल्तान हुमायूं के समय बहमनी राज्य, बहमनी साम्राज्य का सबसे बड़ा वजीर था। महमूद गवा की मृत्यु के बाद बहमनी सल्तनत का पतन प्रारंभ हो चुका था। विजयनगर की स्थापना 1336 ईस्वी में हरिहर एवं बुक्का ने संस्कृत के विद्वान माधव विद्यारण्य के सहयोग से तुंगभद्रा नदी के किनारे विजयनगर की स्थापना की थी। इस वंश के जो प्रथम शासक थे वो हरिहर प्रथम थे। हरिहर प्रथम विजयनगर के प्रथम शासक थे। बुक्का क्या है, हरिहर की मृत्यु के बाद विजयनगर का जो कार्यभार था वो बुक्का के हाथ में आया था। हरिहर द्वितीय हरिहर द्वितीय बुक्का प्रथम के पुत्र थे और हरिहर द्वितीय सिंहासन पर महाराजा धीराज की उपाधि ग्रहण करके बैठे थे और इन्होंने अपने साम्राज्य की सीमा को दक्षिण में त्रिचनापल्ली तक पहुंचाया था। देवराव द्वितीय, ठीक है, उन्नीस चौदह सौ उन्नीस ईस्वी में देवराव द्वितीय ने संगम वंश की शासन सत्ता को ग्रहण किया था। उन्होंने उनके समकालीन प्रसिद्ध कन्नड़ और तेलुगु कवियों ने को इन्होंने संरक्षण प्रदान किया था। नरसिंह सालू चौदह सौ छियासी ईस्वी के आसपास नरसिंह सालू अपने स्वामी विरूपाक्ष को सिंहासन से हटाकर स्वयं गद्दी पर बैठ गए थे। फिर है उसके बाद कृष्णदेव राय 1509 से पंद्रह तक कृष्णदेव राय राजगद्दी पर बैठा और इनके राज्यसभा में कवियों को आश्रय प्राप्त था। नेक्स्ट है सदाशिव राय। 1530 ईस्वी में कृष्णदेव राय की मृत्यु के बाद सदाशिव राय शासक बना। विजयनगर के पतन के जो कारण है वो निम्नलिखित है। पहला, विजयनगर साम्राज्य का बहमनी राज्य से लगातार युद्ध का होना, साम्राज्य का अयोग्य सैनिक संगठन का होना, विजयनगर साम्राज्य में प्रांतपतियों की प्रबलता का होना, ठीक है, जो प्रांत थे उनके जो अधिपत जो स्वामी थे उनका मजबूत होना विजयनगर के साम्राज्य के पतन का बहुत बड़ा कारण था। विजयनगर साम्राज्य के तट पश्चिम तट पर पुर्तगालियों का आवास होना और विजयनगर साम्राज्य के अंतिम शासकों की जन विरोधी नीतियां। नेक्स्ट हमारा चैप्टर है प्राकृतिक शक्तियां एवं स्थल मंडल। तो प्राकृतिक शक्तियों का मानव जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है? प्राकृतिक शक्तियों का मानव जीवन पर सकारात्मक और नकारात्मक दोनों प्रकारों से प्रभाव देखने को मिलता है। इन शक्तियों के अंतर्गत कौन कौन आते हैं? पृथ्वी, सूर्य, चंद्रमा प्रमुख रूप से आते हैं। ये ग्रह उपग्रह एक दूसरे को सापेक्षिक रूप से प्रभावित करते हैं। सूर्य चंद्रमा की गतियों में अंतर संबंध। चंद्रमा क्या है? पृथ्वी का एक उपग्रह है। चंद्रमा पृथ्वी का सबसे निकट प्राकृतिक उपग्रह है। चंद्रमा के धरातल पर वायुमंडल का अभाव है, यहाँ पर वायुमंडल नहीं पाया जाता है और जीवन की संभावनाएं नहीं के बराबर है। चंद्रमा की विशिष्ट गतियां जो है, जिसमें उसका जो विवरण है वो बहुत संक्षिप्त यहाँ पे बताएंगे। चंद्रमास चंद्रमास का जो समय है वो एक चंद्र, एक पूर्ण चंद्र से उसके अगले पूर्ण चंद्र के मध्य का होता है। सामान्यतः यह दिन उनतीस दिन बारह घंटे और चवालीस मिनट के आसपास का होता है। इस अवधि को चंद्रमास के नाम से जाना जाता है। एक वर्ष में कुल बारह चंद्रमास होते हैं और इन बारह चंद्रमासों का समूह चंद्रवर्ष कहलाता है। चंद्र दिवस 24 घंटे 50 मिनट का वह समय जिस अवधि में चंद्रमा की सीधी चंद्रमा की सी, सीध में पृथ्वी स्थित बिंदु पुनः एक बार घूमकर चंद्रमा के ठीक नीचे उस बिंदु पर पहुंचता है, चंद्र दिवस उसको कहा जाता है। परिक्रमा एवं घूर्णन, ठीक है, चंद्रमा दीर्घवृत्ताकार पथ पर पृथ्वी से के चक्कर लगाता है और यह अवधि 27 दिन 7 घंटे और तिरालीस मिनट की होती है। इसे क्या कहते हैं? नक्षत्र मास के नाम से जाना जाता है। सूर्य की सापेक्षिक गति, पृथ्वी की परिक्रमा के साथ साथ चंद्रमा सूर्य की सा, सूर्य की सापेक्षिक परिक्रमा भी करता है। चंद्रमा की कलाएं, जैसा कि इस डायग्राम में आप देख रहे हैं, ठीक है, कि चंद्रमा की कलाएं कैसे बढ़ती हैं और कैसे घटती हैं। गोल आकृति के कारण आधे भाग में सूर्य का प्रकाश पड़ता है, शेष जो आधा भाग होता है वो अंधकार में रहता है। इस कारण केवल प्रकाशित भाग जो है वो घटता या बढ़ता रहता है। इसी आकार में कभी वह हंसिए के तरह या कभी आधा या कभी पूरा दिखाई पड़ता है, ठीक है। इसे ही चंद्र चंद्रमा की कलाएं कहते हैं। शुक्ल एवं कृष्ण पक्ष, ठीक है, हम सभी शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष के बारे में जानते हैं। जब चंद्रमा का प्रकाशमान उत्तरोत्तर बढ़ता जाता है तो उसे शुक्ल पक्ष कहते हैं, ठीक है। चंद्रमा का प्रकाश बढ़ता जाता है तो शुक्ल पक्ष आता है, और जब चंद्रमा का प्रकाश धीरे धीरे घटता जाता है तो उस अवधि को कृष्ण पक्ष कहा जाता है। पेरीजी, पेरीजी क्या है? चंद्रमा पृथ्वी की परिक्रमा दीर्घ वृत्ताकार पथ पर करता है। ऐसे में जब चंद्रमा की जो स्थिति है वो पृथ्वी के सबसे अधिक निकट होती है या पास होती है तो उसे पेरीज कहते हैं। एपोजी क्या है? एपोजी चंद्रमा की इस स्थिति में जब पृथ्वी जो है, पृथ्वी से चंद्रमा दूर होता है तो इस अवस्था को एपोजी कहा जाता है। ग्रहण क्या है? वैज्ञानिक भाषा में यदि किसी प्रकाशमान वस्तु या बिंदु से मुक्त होने वाले प्रकाश के मार्ग में कोई बाधा या रुकावट आती है तो वह एक प्रतिबिंब बनाता है, ठीक है, तो उसे ग्रहण कहा जाता है। चंद्र ग्रहण क्या होता है? जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के परिक्रमा करते रहने से उसकी सापेक्षिक स्थितियों में परिवर्तन आता है और परिक्रमा करते समय पृथ्वी चंद्रमा एवं सूर्य के बीच आ जाती है, तो ऐसे में चंद्रमा पर सूर्य का प्रकाश नहीं पड़ता है, बल्कि पृथ्वी की जो छाया होती है वो चंद्रमा पर दिखाई देने लगती है, तो इस अवस्था को चंद्र ग्रहण कहा जाता है। सूर्य ग्रहण, सूर्य चंद्रमा एवं पृथ्वी की सापेक्षिक गतियों में परिवर्तन के फलस्वरूप वह स्थिति आती है जब पृथ्वी सूर्य के पृथ्वी एवं सूर्य के मध्य चंद्रमा आ जाता है, तो चंद्रमा की छाया पृथ्वी पर पड़ती है, तो इस घटना को सूर्य ग्रहण कहते हैं। पृथ्वी के प्रमुख परिमंडल, ठीक है, संपूर्ण सौर मंडल में पृथ्वी एक ऐसा ग्रह है जहां जीवन पाया जाता है। यह सूर्य की परिक्रमा करती है। यह सूर्य से लगभग 15 करोड़ किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और इसका व्यास जो है 13,000 किलोमीटर है। यह सूर्य का पूरा चक्कर लगाती है तीन सौ पैंसठ दिन में और पृथ्वी पर जीवन का अस्तित्व का सबसे बड़ा कारण है कि ग्रह पर पर्यावरण के चार महत्वपूर्ण घटक पाए जाते हैं, जिसमें स्थल मंडल, वायुमंडल, जलमंडल, जीवमंडल उपस्थित हैं। ये क्या है? स्थल मंडल क्या होता है? स्थल मंडल के बारे में पृथ्वी के धरातलीय भाग को हम स्थल मंडल कहते हैं। जलमंडल क्या है? संपूर्ण पृथ्वी में जो उसका जो संपूर्ण क्षेत्रफल है उसका 71% भाग क्या है? जल से घिरा हुआ है, चारों तरफ पानी है। लेकिन जो उनतीस उनतीस परसेंट भाग क्या है? स्थल है, ठीक। तो जलमंडल के अंतर्गत क्या क्या आता है? झील झील, नदी, तालाब, भूमिगत जल, सागर, महासागर, ये सब इसके अंतर्गत आते हैं। वायुमंडल क्या है? पृथ्वी के चारों ओर हवा को विस्तृत भंडार, हवा का जो विस्तृत भंडार पाया जाता है उसे वायुमंडल कहते हैं। यह सूर्य की जो पराबैंगनी किरणें हैं उसको पृथ्वी पर आने से रोकता है। जीवमंडल, जीवमंडल क्या होता है? पृथ्वी पर उपस्थित ऐसे क्षेत्र थल, जल, थल, वायु एक दूसरे से आपस में मिलते हैं अथवा संपर्क में आते हैं, उसे जैवमंडल कहते हैं, ठीक है। इसकी मोटाई कितनी होती है? लगभग 28 किलोमीटर, और इसका धरातल के ऊपर लगभग 17 किलोमीटर तक और समुद्र तल के नीचे लगभग 11 किलोमीटर है। पृथ्वी की आंतरिक संरचना, ठीक है। तो पृथ्वी के धरातल के स्वरूप की आंतरिक संरचना आंतरिक अवस्था संरचना का ही परिणाम है, ठीक है। इसको हम तीन भागों में बांट सकते हैं। भूपर्टी, ठीक है, पृथ्वी की बाहरी सतह भूपर्टी या भूपटल कहलाती है। यह परत सभी परतों से पतली होती है और भूपटल की मोटाई जो होती है महाद्वीप क्षेत्र के लगभग 35 किलोमीटर तक और महासागर के नीचे लगभग 5 किलोमीटर होती है। यह परत पृथ्वी के संपूर्ण द्रव्यमानों का करीब 0.5% हिस्सा है। भूपटल मुख्यतः बेसाल्ट और ग्रेनाइट से बना होता है। मेंटल, यह पृथ्वी की सतह में भूपट्टी के बाद लगभग 100 से 2900 किलोमीटर नीचे तक फैला है। यह पृथ्वी के आयतन का 16% होता है। कोर, यह पृथ्वी की संरचना का सबसे भीतरी परत कह सकते हैं हम इसको। यह पृथ्वी की सबसे की नीचे सतह के नीचे 29 किलोमीटर से लेके 6400 किलोमीटर तक फैला हुआ है और पृथ्वी के घनफल का तिरालीस प्रतिशत जो है निर्मित करता है। <clears throat> शैल या चट्टान किसे कहते हैं? चट्टान क्या है? पृथ्वी की सतह का कठोर भाग होता है जिसे हम चट्टान कहते हैं, और पृथ्वी की बाहरी परत की संरचना की मूलभूत इकाइयां होती हैं, जिसमें ऊपरी 100 किलोमीटर की जो मोटी परत होती है वह स्थल मंडल कहलाती है। इन्हीं चट्टानों से पर्वत, पठार और पृथ्वी का निर्माण होता है। नेक्स्ट चैप्टर हमारा है विभिन्न धरातलीय कारण, ठीक है। तो धरातल के रूप को बदलने के जो कारण है उसके बारे में हम बात कर रहे हैं यहाँ पे। तो भूतल पर परिवर्तन लाने वाली प्राकृतिक शक्तियां मानवीय प्रभाव से मुक्त होती हैं। प्राकृतिक शक्तियां अंतर अंतर्जात या आंतरिक और बहिर्जात या बाह्य दो प्रकार की होती हैं। पृथ्वी के आंतरिक भाग में उत्पन्न बल अंतर्जात बल या शक्ति कहलाते हैं। इसके द्वारा दो प्रकार के संचालन आकस्मिक और पटल विरूप विरूपणी पाए जाते हैं। हिमालय पर्वत के स्थान पर कभी टेथिस सागर, गंगा व सिंधु नदी के मैदानी भूभाग के स्थान पर दौड़ी थी, किंतु भूपटल में विकास और विनाश के कारण जो परिवर्तन हुए, इन परिवर्तनों के उत्तरदायी कारण को ही परिवर्तनकारी कारण कहते हैं। अंतर्जात बल, अंतर्जात बल क्या होता है? पृथ्वी पर पाए जाने वाले विभिन्न रूपों, स्थल रूपों का जो निर्माण दो प्रकार की शक्तियों की पारस्परिक क्रिया का के द्वारा होता है। ठीक है, अंतर्गत वलन या अपभ्रंश आदि आते हैं इसके अंतर्गत। ठीक है, अंतर्जात बल के प्रकार दो प्रकार हैं इसके। पहला है दीर्घकालिक बल या पटल विरूपणी। ये क्या है? इसके अंतर्गत लंबवत तथा क्षैतिज संचालन आते हैं। इन संचालनों को क्रमशः जो महाद्वीप का निर्माण, लंबवत संचालन तथा पर्वत निर्माण के लिए क्षैतिज संचालन कहते हैं। आकस्मिक बल क्या होता है? आकस्मिक बल का संचालन भूतल पर अचानक या बड़ी तेज गति के साथ होता है। इसका प्रभाव बहुत कम समय तक होता है। इस बल के परिणाम स्वरूप अलग-अलग भूदृश्य निर्मित हो जाते हैं या अलग-अलग दृश्य बन जाते हैं। इस बल से भूपटल पर विनाशकारी घटनाओं का आकस्मिक आगमन होता है। ठीक है, जो भूकंप के रूप में या ज्वालामुखी के रूप में होता है। भूकंप क्या है? पृथ्वी की बाह्य परत में जब हलचल पाई जाती है तो वह उस ऊर्जा से उत्पन्न जो परिणाम होते हैं वो भूकंप कहलाते हैं, या हम इसको एक तरह से पृथ्वी का हिलना कह सकते हैं। भूकंप के प्रकार, भूकंप के प्रकार के अंतर्गत अंतः प्लेट भूकंप और विवतरनिक भूकंप है। पृथ्वी की प्लेटों की सीमाओं के अंतर्गत पास आने वाले भूकंप से करीब 80% भूकंपीय ऊर्जा निकलती है। ठीक, इस प्रकार के भूकंपों में अंतः प्लेट भूकंप कहते हैं, क्योंकि इस प्रकार के भूकंप का सीधा संबंध प्लेटों की पारस्परिक संबंधित क्रिया के बल से होती है। विवतरनिक भूकंप ये क्या है? अधिक स्थलमंडलीय प्लेटों की पारस्परिक टकराव से जो उत्पन्न ऊर्जा होती है वह इस भूकंप का कारण बनती है। वितलीय भूकंप, वितलीय भूकंप इस तरह का भूकंप धरती के बहुत नीचे स्थित होता है और इसका केंद्र 700 किलोमीटर की गहराई तक होता है और ऐसे भूकंप जो सिर्फ 5 या 10% ही पाए जाते हैं या होते हैं। आपदा प्रबंध, आपदा प्रबंध क्या है? अगर किसी तरह की समस्या जो अचानक समस्याएं उत्पन्न होती हैं उसको किस प्रकार से उस उसको खत्म करने के लिए क्या-क्या रणनीति या क्या-क्या क्रियाएं होनी चाहिए उसके बारे में बात है यहाँ पे। आपदा प्रबंध वह क्रिया है जो आपदा के पूर्व समस्त तैयारी, चेतावनी, पहचान, प्रशासन, बचाव, राहत और पुनर्वास, पुनर्निर्माण आदि के लिए अपनाई जाती है। भारत सरकार के आपदा संबंधी मंत्रालय ने प्रत्येक 29 अक्टूबर राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस मनाने की घोषणा की है। ठीक, इसके तीन चरण हैं। आपदा का पूर्वानुमान लगाना, आपदा की स्थिति में राहत एवं बचाव कार्य करना और भविष्य में इस प्रकार की आपदाओं को रोकने के लिए रोकथाम के उपाय अपनाना। बहिर्जात बल या बाह्य बल, पृथ्वी की सतह पर उत्पन्न होने वाले या कार्य करने वाले बल को, बल जो भूतल को समतल करने की क्रिया में क्रियाशील रहते हैं या लगे रहते हैं, वह बहिर्जात बल कहलाते हैं। ठीक है, अपक्षय क्या होता है? ऐसी सभी प्रक्रियाएं जिसमें चट्टानें अपनी जगह से टूटती रहती हैं और वह टूटा हुआ पदार्थ अपने मूल स्थान पर पड़ा रहता है, वह अपक्षय कहलाता है। तापमान और वर्षा के प्रभाव से भूपटल की चट्टानों का बहुत अधिक क्षय होता है। क्षय मतलब वह टूटती हैं और भौतिक भौतिक क्रियाओं द्वारा चट्टानों का ढीला पड़ जाना, विघटन तथा रासायनिक क्रियाओं द्वारा चट्टानों का कमजोर हो जाना। अपरदन, अपक्षय द्वारा चट्टानें छोटे छोटे टुकड़ों में विभक्त होकर गतिवाही शक्तियों द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित होती रहती हैं। इसी प्रक्रिया को अपरदन कहते हैं। नेक्स्ट है हमारा वायुमंडल और जलमंडल। वायुमंडल क्या है? धरातल के चारों ओर हवा का विस्तृत भंडार है, इसे हम वायुमंडल कहते हैं। ठीक, यह वायुमंडल का लगभग वायुमंडल क्या है? गंधहीन, रंगहीन, स्वादहीन गैसें इसमें उपस्थित होती हैं और यह वायुमंडल का लगभग निन्यानवे परसेंट भाग धरातल से 32 किलोमीटर की ऊंचाई तक सीमित होता है। वायुमंडल की संरचना धरातल से हजारों किलोमीटर की ऊंचाई पर फैले हुए निम्न भाग मनुष्य के लिए पहले से ही महत्वपूर्ण होता है। बीसवीं शताब्दी के शुरुआत में वायुयान और रेडियो युग का जब आरंभ हुआ तो उसके परिणाम स्वरूप वायुमंडल के ऊपरी भाग की जानकारी है वो अनिवार्य हो गई। पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण शक्ति के कारण वायुमंडल धरातल के साथ टिका हुआ है और पृथ्वी वायु के छोटे छोटे कणों को अपनी ओर आकर्षित करती है। इस कारण पृथ्वी पर वायुमंडल में भारी मात्रा में गैसें पाई जाती हैं। जैसे जैसे धरातल से इसकी ऊंचाई बढ़ती है वैसे वैसे वायुमंडल में इन गैसों की जो मात्रा होती है वो घटती जाती है। वायुमंडल के तत्व, वायुमंडल के प्रमुख तत्व हैं जिसमें पहला है तापमान। वायुमंडल, इसका अर्थ वायुमंडल के ताप से है, जिसमें सूर्य, पृथ्वी, वायुमंडल एवं पूरे ब्रह्मांड को ऊष्मा प्रदान करता है। नेक्स्ट है वायुदाब। वायुदाब को समुद्र तल की प्रति इकाई क्षेत्र के ऊपर वायु स्तंभ के कुल भार के रूप में परिभाषित किया जाता है। वायुदाब पेटियां इसे विषुवत रेखा के समीप 5 डिग्री उत्तरी और 5 डिग्री दक्षिणी अक्षांश तक माना जा सकता है। इस पेटी पर पूरे वर्ष सूर्य की जो किरण है वो सीधी पड़ती है और इसके कारण ठंडी हवा गर्म होकर ऊपर को उठती है और ऊपर की ठंडी हवा भारी होने के कारण नीचे आ जाती है और नीचे आने से वह फिर गर्म होकर ऊपर जाती है। तो यह जो क्रम है वो वर्ष भर चलता रहता है। उच्च दाब कटिबंध पेटियां, इस पेटी का विस्तार दोनों गोलार्धों में 30 डिग्री से 35 डिग्री अक्षांश के मध्य होता है। उपध्रुवी निम्न दाब कटिबंध पेटियां दोनों गोलार्धों में 60 डिग्री से पैंसठ डिग्री अक्षांश रेखाओं के निकट निम्न वायु दाब का क्षेत्र पाया जाता है। ध्रुवीय उच्च दाब कटिबंध, ध्रुवीय उच्च दाब पेटियां उत्तरी ध्रुव से 90 डिग्री अक्षांश तक पाई जाती हैं। पवन, पवन एक स्थान से चलकर दूसरे स्थान तक जो वायु चलती है उसे हम पवन कहते हैं। इसके चलने का मूल कारण क्या है? धरातल पर वायु दाब से क्षैतिज विषमता का होना। पवन वायु दाब की इसी क्षैतिज विषमता को संतुलित करने के लिए प्रकृति द्वारा किया गया प्रयास है। वायुमंडल की आर्द्रता, वायुमंडल में विद्यमान विद्यमान आदर्श जलवाष्प की मात्रा आर्द्रता कहलाती है। ठीक, जैसे वर्षा, कोहरा, बादल, ओस, ओला इत्यादि। चक्रवात एवं प्रतिचक्रवात। चक्रवात क्या है? सरल शब्दों में अगर हम इसको समझें तो चक्रवात चलता फिरता निम्न दाब केंद्र होता है जिसके चारों तरफ उच्च दाब वाली समदाब रेखाएं पाई जाती है। जो आकार होता है गोलाकार, अंडाकार या वी शेप का होता है। ये चक्रवात उत्तरी गोलार्ध में केवल शीत ऋतु में आते हैं और दक्षिणी गोलार्ध में जल का भाग अधिक होने के कारण प्रायः साल भर अक्सर आते रहते हैं। चक्रवात के प्रकार जो है वो उष्ण कटिबंधीय चक्रवात और शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात है। समुद्र का तटवर्ती क्षेत्रों पर प्रभाव। जलमंडल, पृथ्वी के लगभग तीन से चार भाग पर जलमंडल का विस्तार पाया जाता है। तीन बटे चार भाग पर जलमंडल का विस्तार पाया जाता है और यह भूमंडल से 70.8% भाग पर जल तथा 29.2% भाग पर स्थल होता है। ये हम पहले भी बता चुके हैं। लहरें, लहरें क्या होती हैं? लहरों का जल ऊपर से नीचे और आगे से पीछे की तरफ गति करता है। हवा चलने के कारण यह, साथ ही समुद्र में गति होने के कारण यह शुरू होती है। समुद्री महासागरी धाराएं, महासागर के जल के सतत एवं निर्दिष्ट दिशा वाले प्रवाह को महासागरीय धारा कहते हैं। यह महासागरीय धाराएं महासागर के अंदर बहने वाली उष्ण या शीतल नदियां होती हैं। महासागरीय धाराओं के एक प्रकार क्या है? गर्म जल धाराएं और ठंडी जल धाराएं। ज्वार भाटा क्या है? ज्वार भाटा इस सागरों में जल स्तर का सामान्य स्तर से ऊपर उठना ज्वार कहलाता है और नीचे जो गिरता है पानी वह भाटा कहलाता है। यह घटना केवल सागर पर ही मान्य नहीं होती बल्कि उन सभी चीजों पे मान्य होती है जो समय एवं स्थान के कारण के साथ परिवर्तनशील गुरुत्व बल लगता है, जिसमें जैसे ठोस जमीन पर भी पृथ्वी, चंद्रमा और सूर्य की पारस्परिक गुरुत्वाकर्षण शक्ति की क्रियाशीलता से ज्वार भाटा की उत्पत्ति होती है। ज्वार भाटा के प्रकार, इसमें दीर्घ ज्वार, लघु ज्वार, अयनवृत्ति ज्वार और विष्णुवत रेखा रेखी ज्वार आते हैं। ज्वार भाटा के क्या कारण हैं? ज्वार भाटा के प्रमुख कारणों में ज्वार भाटा की उत्पत्ति का प्रमुख कारण होता है गुरुत्वाकर्षण की शक्ति। गुरुत्वाकर्षण की शक्ति, ध्यान देने वाली बात यहाँ पे यह है कि गुरुत्वाकर्षण की यह शक्ति केवल पृथ्वी में नहीं बल्कि सूर्य, पृथ्वी केवल सूर्य और चंद्रमा में भी शामिल होती है। ठीक है, ज्वार भाटा के समय की जो अंतर होता है वह 24 घंटे में दो बार ज्वार आता है, परंतु हर 12 घंटे के बाद नहीं आता, बल्कि 12 घंटे 26 मिनट के बाद आता है। ज्वार उत्पन्न होने में 26 मिनट का यह अंतर पृथ्वी की परिभ्रमण गति के कारण होता है। परिभ्रमण मतलब पृथ्वी की जो परिक्रमा करने की गति है वह। पृथ्वी अपनी धुरी पर एक चक्कर पूरा करने वाले उस स्थान पर पहुंच जाती है, तब तक चंद्रमा भी अपने पथ पर थोड़ा सा आगे बढ़ जाता है। चंद्रमा 28 दिन में पृथ्वी की एक परिक्रमा पूरी कर लेता है। इस प्रकार 24 घंटे और एक मिनट में अपने वृत्त पर एक बटे अट्ठाईस भाग तय करता है। भारतीय संविधान किसी भी राष्ट्र के दर्शन को मार्गदर्शन के रूप में निर्धारित करने के लिए उस राष्ट्र का संविधान होना अति आवश्यक है। ठीक है, यह संविधान ही राष्ट्र की जनता के अधिकारों और हितों की रक्षा के लिए एवं जीवन के सभी कल्याणकारी क्षेत्रों में कार्य करने के लिए सरकार को मार्गदर्शन और दिशा प्रदान करता है। संविधान की जो अवधारणा और परिभाषा है, संविधान एक ऐसा विधिक दस्तावेज है जिसके अनुसार किसी भी देश की शासन व्यवस्था चलती है। फाइनर ने बोला है, बताया है कि संविधान मूलभूत राजनैतिक संस्थाओं की एक व्यवस्था है। इसके अलावा ब्राइस के अनुसार संविधान ऐसे निश्चित नियमों का एक संग्रह है जिससे सरकार की कार्यविधि प्रतिपादित होती है, जिसके द्वारा उनका संचालन होता है। संविधान के गठन की भूमिका। शुरुआत में अंग्रेजों ने भारतीय की संविधान की मांग को अस्वीकार किया, लेकिन 1946 में मंत्रिमंडल के मिशन योजना में अंग्रेजों ने भारतीय संविधान की सभा को स्वीकार किया और कैबिनेट मिशन के अनुसार संविधान सभा में कुल तीन सौ नवासी सदस्य होंगे, जिसमें नौ सौ बानवे ब्रिटिश प्रांत के प्रतिनिधि और चार चीफ कमिश्नर और क्षेत्रों के प्रतिनिधि तथा 93 देश देशी रियासतों के प्रतिनिधि होंगे। संविधान का गठन। संविधान के गठन निर्माण की प्रक्रिया में निम्नलिखित तरीके से हम समझ सकते हैं। अस्थायी अध्यक्ष। संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन 9 दिसंबर 1946 में हुआ और इस सभा के वरिष्ठ सदस्य श्री सच्चिदानंद सिन्हा जी को सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था। स्थायी अध्यक्ष 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को स्थायी अध्यक्ष के रूप में चुना। प्रारूप समिति का गठन। संविधान निर्माण के लिए विभिन्न समितियों का गठन किया गया। इन समिति, यह समितियां प्राप्त रिपोर्टों को क्रमबद्ध करने के उद्देश्य से 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को प्रारूप समिति का गठन हुआ। इस समिति के अध्यक्ष जो थे वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी थे। भारतीय संविधान की क्या विशेषताएं हैं? लोकतंत्रात्मक गणराज्य, संप्रभुता का होना, धर्मनिरपेक्षता का होना, लिखित और विशाल संविधान है ये, संसदीय सब प्रभुता एवं न्यायिक सर्वोच्चता में समन्वय का होना, संसदीय शासन प्रणाली का होना जिसमें राष्ट्रपति की सहायता करने के लिए प्रधानमंत्री के नेतृत्व में एक मंत्रिपरिषद होती है तथा राष्ट्रपति प्रधानमंत्री के परामर्श से ही काम करता है। नम्यता एवं अनम्यता का समन्वय, आपातकालीन व्यवस्था का होना और एक ही की ओर उन्मुख परिसंघ प्रणाली, साथ ही साथ इसके अंतर्गत समाजवादी विकास और अस्पृश्यता का अंत। इसके अलावा प्रमुख पॉइंट है स्वतंत्र न्यायपालिका का होना, नागरिकता का होना और ग्राम पंचायतों की स्थापना होना। नागरिकता, नागरिकता से क्या मतलब है? नागरिकता का मतलब वह स्थिति से है जिसमें व्यक्ति किसी राजनैतिक या सामाजिक समुदाय का पूर्णतः उत्तरदायी सदस्य होता है और वह जीवन भर तथा वह सार्वजनिक जीवन में भाग लेता है। लास्की ने बताया है यहाँ पे नागरिकता से आशय उस व्यक्ति से है जो संगठित समाज के सदस्य मात्र ही नहीं बल्कि संगठित समाज के आदेशों का वाहक एवं कर्तव्य का स्वाभाविक पालन करता भी होता है। नागरिकता अधिनियम 1955, संसद ने 1955 ईस्वी में भारतीय नागरिकता अधिनियम पारित किया था। इस अधिनियम से यह स्पष्ट है कि भारतीय नागरिकता की प्राप्ति किस प्रकार होगी और किन परिस्थितियों में भारतीय नागरिकता का अंत किया जाएगा। संविधान में निहित मौलिक अधिकार एवं कर्तव्य। भारतीय संविधान में वह अधिकार जिसके माध्यम से भारतीय नागरिकों को उनके व्यक्तित्व के संपूर्ण एवं सुखी जीवन व्यतीत करने के लिए अधिकार प्राप्त होते हैं, उनमें कौन कौन से अधिकार हैं मुख्य रूप से इस डायग्राम के द्वारा हम समझाते हैं, जिनमें है पहला समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, सांस्कृतिक तथा शिक्षा संबंधी अधिकार और संवैधानिक चारों का अधिकार। इसके अलावा संपत्ति का अधिकार भी इसके अंतर्गत आता है। भारत में सूचना का सूचना संबंधी अधिकार, यह अधिनियम 12 अक्टूबर 2005 को लागू हुआ था। इसके द्वारा भारत के सभी नागरिकों को सरकारी अभिलेखों द्वारा सूचना प्राप्त करने का अधिकार दिया गया। नागरिकों के मूल कर्तव्य, नागरिकों के मूल कर्तव्य 11 मूल कर्तव्य हैं, जिसमें भारतीय संविधान का पालन करना, उसके आदर्शों, संस्थाओं, राष्ट्रध्वजों और राष्ट्रगान का सम्मान करना, स्वतंत्रता के लिए राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों को हृदय में बनाए रखना और उनका पालन करना, भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करना, देश की रक्षा एवं आह्वान किए जाने पर देश की सेवा करना, भारत के सभी नागरिकों के प्रति समरसता व समान भ्रातृत्व की भावना रखना, अपनी संभावित संस्कृति की गौरवशाली परंपरा के महत्व को समझना और साथ ही साथ प्राकृतिक पर्यावरण जिसके अंतर्गत वन, झील, नीद, नदी आदि आते हैं, उनकी रक्षा करना, वैज्ञानिक तथा मानवतावादी दृष्टिकोण अपनाकर सुधार की भावना रखना, सार्वजनिक संपत्ति को क्षति ना पहुंचाना और व्यक्तिगत तथा सामूहिक प्रयत्नों द्वारा सभी क्षेत्रों की उन्नति करने का निरंतर प्रयास करना। नेक्स्ट है माता पिता व अभिभावक के रूप में 6 से 14 वर्ष के बच्चों अथवा आश्रितों को शिक्षा के समान अवसर प्राप्त होना। राज्य के नीति निर्देशक तत्व। संविधान के निर्माताओं ने नीति निर्देशक तत्वों के माध्यम से एक दिशा की तरफ संकेत किया है, जिसका अनुसरण केंद्र और राज्य सरकारों को कानून निर्माण के समय करना पड़ता है। इसके बारे में डॉक्टर बी आर अंबेडकर द्वारा कहा गया है कि नीति निर्देशक सिद्धांतों को बनाने का उद्देश्य अन्य बातों के साथ साथ सामाजिक व आर्थिक लोकतंत्र की स्थापना करना है। नीति निर्देशक तत्वों का वर्गीकरण, जिसमें आर्थिक सुरक्षा संबंधी नीतियां, कृषि सुधार, कृषि कुटीर उद्योग और ग्राम पंचायत संबंधी नीतियां, न्याय, सामाजिक कल्याण और स्मारकों से रक्षा संबंधी नीतियों का निर्देशन, स्वास्थ्य, शिक्षा, पर्यावरण और संबंधी नीति निर्देशों का नीति का निर्देशन, साथ ही साथ अंतरराष्ट्रीय शांति सुरक्षा से संबंधित नीतियों का बनाया जाना। इसके अलावा कुछ निर्देशक तत्व भी हैं जो बयालीसवें संशोधन द्वारा संविधान में जोड़े गए हैं, जैसे बच्चों की स्वतंत्रता और समानता के साथ जीवन यापन कर समान अवसर मिलना, निर्धनों की निःशुल्क कानूनी सहायता प्रदान करना और उद्योग धंधों आदि के लिए श्रमिकों को महत्वपूर्ण सुझाव प्रदान करना। इसके अलावा अब हम आगे आगे आते हैं कि उपभोक्ता क्या होता है। उपभोक्ता जो किसी सामान को खरीदता है या किसी प्रकार की सेवाओं का उपभोग करता है। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 के अनुसार वह प्रत्येक व्यक्ति उपभोक्ता होता है जो कोई वस्तु खरीदता है या किसी सेवा का किराए पर प्रयोग करता है, जिसके लिए वह धन देता है अथवा देने का वादा करता है। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 24 दिसंबर 1986 को प्रधानमंत्री राजीव गांधी द्वारा की गई पहल उपभोक्ता संरक्षण विधेयक संसद ने पारित किया था और राष्ट्रपति द्वारा हस्ताक्षर हस्ताक्षरित होने के बाद यह संपूर्ण देश में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम लागू हुआ था। इसके अधिकार क्या क्या हैं? सुरक्षा का अधिकार है, वस्तु के बारे में सूचना पाने का अधिकार है, चयन का अधिकार है, इसके अलावा सुनवाई का अधिकार है, विवाद सुलझाने का अधिकार एवं उपभोक्ता शिक्षा का अधिकार है। भारतीय अर्थव्यवस्था, भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि का योगदान। भारतीय अर्थव्यवस्था जो महत्वपूर्ण रूप से कृषि पर आधारित है। देश के उद्योग, व्यापार और पशुपालन के विकास में कृषि प्रमुख स्थान पर है। इसकी विशेषताएं हैं अर्ध व्यापारिक कृषि, परंपरागत कृषि प्रणाली, कृषि पर अत्यधिक दबाव, ठीक है, क्योंकि भारत क्या है, कृषि भारत का जो व्यवसाय है मुख्य रूप से कृषि है। कृषि पर जीवन आधारित है। उत्पादन का निम्न स्तर होना, छोटे भू भूखंडों का होना और कृषि पर का मानसून पर निर्भर होना, आधुनिक कृषि के ज्ञान का अभाव होना, ये है भारतीय कृषि की विशेषताएं। भारत में फसल चक्र। भारत में फसल चक्र क्या है? भारत एक बहुत बड़ा देश है जिसकी भौगोलिक दशाएं अलग-अलग होती हैं, इनमें भिन्नता देखने को मिलती है, जिसके परिणाम स्वरूप कृषि में बहुत अधिक विषमता पाई जाती है। इसके लिए भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ने भारत को पांच क्षेत्रों में विभाजित किया है, जिसमें पहला है चावल। पूर्वी भारत को इसके लिए इस भाग को, पूर्वी भारत को इस भाग के लिए रखा है, जहाँ चावल, जूट और चाय। इसके अलावा गेहूं क्षेत्र, उत्तरी भारत जहाँ पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश आते हैं। कपास का क्षेत्र गुजरात और महाराष्ट्र आते हैं इसके अंतर्गत। मक्का और मोटा अनाज कहाँ पैदा होता है? महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश में। बाजरा और तिलहन हिमाचल प्रदेश में। प्रजनक बीज, यह बीज प्रजनक की सीधी रेखा में तैयार किए जाते हैं और अनुवांशिक रूप से प्रजनक बीज को शत प्रतिशत शुद्ध होना चाहिए और इस बीज, ऐसे बीज की थैली पे सुनहरे रंग के लेबल लगाकर सील किया जाता है। आधार बीज, यह बीज प्रजनक बीज की संतति होता है जिसको बीज प्रमाणीकरण संस्था के द्वारा निर्धारित मानकों पर सही पाए जाने पर प्रमाणित किया जाता है। प्रमाणित बीज, यह बीज आधार बीज की संतति होते हैं जिन्हें प्रमाणीकरण संस्था द्वारा निर्धारित मानकों के अनुसार पाए जाने पर प्रमाणित किया जाता है। जेनेटिकल मॉडिफाइड बीज या अनुवांशिक रूप से संशोधित बीज, यह वह फसलें हैं जिनको अनुवांशिक पदार्थ में बदलाव किए जाते हैं। ऐसी फसलों की उत्पत्ति इनकी बनावट में अनुवांशिकी रूपांतर से की जाती है, जिसका जो मुख्य उद्देश्य होता है वह बीमारियों एवं कीटों के माध्यम से फसल को जो नुकसान होता है उससे बचाना। नेक्स्ट है भारतीय कृषि में हरित क्रांति। हरित क्रांति का आशय देश के छठे दशक के मध्य कृषि उत्पादन में भारी वृद्धि से है, जो कम समय में ऊंची उपज वाले बीज एवं रासायनिक खादों की सहायता से के फलस्वरूप उत्पादन में, कृषि उत्पादन में वृद्धि हुई। ठीक है, इसको हरित क्रांति कहते हैं। आर्थिक विकास का अर्थ एवं परिभाषा। आर्थिक विकास क्या है? विकास या आर्थिक विकास से अभिप्राय किसी देश अथवा राष्ट्र की आय में वृद्धि से है। शब्दकोश के अनुसार आर्थिक संबंध समाज के अन्य संबंधों को निश्चित करते हैं तथा आर्थिक आधार का निर्माण करते हैं। राष्ट्रीय कृषि नीति। राष्ट्रीय कृषि नीति निर्धारित करने की परंपरा की जो शुरुआत हुई थी वो उन्नीस सौ नब्बे में हो गई थी। पहली कृषि नीति उन्नीस सौ बानबे एवं दूसरी कृषि नीति 28 जुलाई 2000 में घोषित हुई। ठीक है, इसका प्रमुख उद्देश्य क्या था? भारतीय कृषि में छिपी हुई व्यापक विकास की संभावनाओं को खोजना। भारतीय वित्त व्यवस्था एवं औद्योगिकरण। मुद्रा का अर्थ, मुद्रा क्या है? मुद्रा वह है, वस्तु है जो मूल्यों का मापन, विनिमय के माध्यम एवं मूल्यों का संचय एवं उसके साधन के रूप में स्वीकारी जाती है। ठीक है, वह मुद्रा कहलाती है। मुद्रा की परिभाषाओं में वाकर ने कहा है कि मुद्रा वह है जो मुद्रा का कार्य करती है। मुद्रा के कार्य क्या है? मुद्रा के निम्नलिखित कार्य हैं। मुद्रा क्या है? विनिमय का माध्यम होती है। मुद्रा मापन का कार्य करती है। मुद्रा मूल्य के हस्तांतरण का कार्य करती है। मुद्रा वस्तु के वस्तु संचय का काम करती है। मुद्रा द्वारा राष्ट्रीय आय का वितरण होता है और मुद्रा साख का आधार है। ग्रेशम का नियम, ग्रेशम का नियम यहाँ पे क्या है? ग्रेशम ने बताया सभी मनुष्य का स्वभाव एक होता है, वे अच्छी वस्तुओं को अपने पास रखना चाहते हैं और खराब वस्तुओं को दूसरों को देना चाहते हैं। ग्रेशम के इसी नियम में बताया गया है कि बुरी मुद्रा अच्छी मुद्रा को प्रचलन से बाहर कर देती है। ये ग्रेशम का नियम कहलाता है। मुद्रा स्फीत, इसका अर्थ होता है फैलाव या प्रसार करना। मुद्रा स्फीत का अर्थ होता है फैलाव या प्रसार करना। दूसरे शब्दों में मुद्रा स्फीत एक गतिशील प्रक्रिया होती है जिसका दीर्घ काल में यह अनुभव किया जाता है कि वस्तुओं की मूल्य वृद्धि के कारण मुद्रा की क्रय शक्ति में कमी आ रही है, जिसके कारण मुद्रा प्रचलन में आ जाती है। क्राउथर के अनुसार मुद्रा स्फीत वह स्थिति है जिसमें मुद्रा का मूल्य गिरता है और वस्तुओं की कीमतें बढ़ती हैं, उसे हम मुद्रा स्फीत कहते हैं। मुद्रा अपस्फीत यह क्या है? यह उसके ठीक उसके विपरीत की अवस्था है मुद्रा स्फीत के, कि जब किसी देश में मुद्रा प्रसार के कारण उस देश की अर्थव्यवस्था असंतुलित हो जाती है तो इसे सामान्य स्तर पर लाने के लिए मुद्रा की मात्रा में कमी की जाती है और यही मुद्रा अपस्फीत कहलाती है। मुद्रा संकुचन। मुद्रा संकुचन क्राउथर के शब्दों में मुद्रा संकुचन वह अवस्था है जिसमें मुद्रा का मूल्य बढ़ता है और कीमतें गिरती हैं। मुद्रा अवमूल्य का अर्थ क्या है? जब कोई देश दूसरे देश की तुलना में अपने देश की मुद्रा को कम कर देता है तो इस प्रकार की स्थिति में वह मुद्रा अवमूल्यन कहलाती है। डॉक्टर गांगुली के अनुसार अवमूल्यन का अभिप्राय देश की मुद्रा के बाह्य मूल्यों में कमी कर देने से है, या अवमूल्यन से अभिप्राय चलन की अधिकृत क्षमताओं क्षमताओं में कमी होने से है। औद्योगिक विकास। प्राचीन काल से विभिन्न प्रकार के प्राकृतिक संसाधनों की संपन्नता के कारण देश की गणना विश्व के प्रमुख औद्योगिक क्षेत्रों में की जाती है। ठीक है, यहाँ पे सूती एवं रेशमी वस्त्र, लौह इस्पात उद्योग और अन्य धातुओं से निर्मित वस्तुएं विदेशों में भी प्रसिद्ध हैं। भारत में औद्योगिकरण का विकास अंग्रेजों के आगमन से हुआ था। कुटीर एवं लघु उद्योग। कुटीर उद्योग क्या है? जिसमें उत्पादन और सेवाओं का सृजन अपने घर में किया जाता है और अपने हाथों के माध्यम से किया जाता है, वह कुटीर उद्योग या गृह उद्योग कहलाता है। लघु उद्योग क्या है? छोटे पैमाने पर औद्योगिक इकाइयों में वह उद्योग होते हैं जो मध्यम स्तर के विनिमय की सहायता से किए जाते हैं। मार्च उन्नीस सौ निन्यानवे में लघु उद्योगों में उन सभी कारखानों को भी सम्मिलित किया गया है जो एक करोड़ तक की पूंजी का मशीनों तथा संयंत्रों में निवेश जिसमें हुआ हो। भारत में उच्च तकनीक निर्यात उद्योग एवं लेखन सामग्री तथा औषधि निर्माण के क्षेत्र में पांच करोड़ रुपए तक की सीमा को निर्धारित किया गया है। भारत की औद्योगिक नीति। भूतपूर्व प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव ने नेतृत्व में कांग्रेस द्वारा 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे में औद्योगिक नीति का एक बड़ा परिवर्तन हुआ। इसके द्वारा उदारवादी औद्योगिक नीति का स्वरूप प्रदान किया गया। इसमें नई औद्योगिक नीति में छह उद्योगों को शामिल नहीं किया गया, जिसमें शराब, सिगरेट, खतरनाक रसायन, सुरक्षा का सामान, औद्योगिक विस्फोटों को छोड़कर अन्य सभी उद्योगों को लाइसेंस, इन सभी उद्योगों के लिए लाइसेंस की व्यवस्था को समाप्त कर दिया गया। इनके लिए लाइसेंस आवश्यक हो गया और इसके अलावा अन्य जो उद्योग के लिए थे उनके लिए लाइसेंस समाप्त हो गए, मतलब उनके लिए लाइसेंस आवश्यक नहीं थे। बहुराष्ट्रीय कंपनियां। बहुराष्ट्रीय कंपनियां ऐसी होती हैं जो एक से अधिक देशों में उत्पादन और स्वामित्व रखती हैं या कम से कम दो देशों में उत्पादन की स्थापना का प्रबंध करती हैं। यह अपनी सेवाएं उपलब्ध कराती हैं और ऐसी कंपनियों को अलग-अलग देशों में इनके कार्यालय और कारखाने होते हैं तथा एक केंद्रीकृत प्रधान कार्यालय होता है। यदि हम इसको संक्षेप में कहें तो यह कहा जा सकता है कि बहुराष्ट्रीय कंपनी एक ऐसी फर्म या निगम है जिसका प्रधान कार्यालय एक देश में होता है, किंतु उसकी व्यापारिक क्रियाएं अन्य देशों में होती हैं।
ठीक है बच्चों, आज का रिवीजन यहाँ पे खत्म होता है। आशा है आपको ये रिवीजन पसंद आएगा और आपके एग्जाम में सहायक होगा। अगर आपको अच्छा लगा हो तो इसके लिए हमारा वीडियो लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।